डिलामर這ट न वर कि प्लास एट चेप्टरस धीद술 चैप्मक अगर ओकुक तरह होड़ें ज्यास स्पार आध मत्या करें सो atención थबिना वक्त गवाएं चलिए स्टार्ट करते हैं elaborate onществ UA हैं खबेर और बोलन क्या हैं खबेर और बोलन क्या हैं दर्रे हैं और यह कैसे दर्रे हैं यह खबेर और बोलन वो प्रमुख दर्रे हैं जो प्राचिन समय विदेशियों का भारत भूमी में आगमन का मार्ग था खबेर और बोलन हमाले छेतर की वो काचिन दर्रे हैं जो विद किनने भॉगालिक भागों में विभक्त किया गया है। उतर पूरी परवत्य परदेश मु약्य कि किना में गंगाका मैदान जो नदियों का मैदान बना हुआ है तातिया मैदान मुखेत शेत रहे हैं और दक्षिन का जो प्राइदी प्यप अठार है वो क्या है वो हमारा चौथा मुख्य वफिल भॉगलिक भाग है थार का मरुस्तल राइस्थान पंजाब और गुजरात के छेत्र तक फैला जो हुआ है वो थार का मरुस्तल और अंतिन दीप समू जो है भारत की मुख्य परवशंकला है इस्तित है तो कौन्ची परवशंकला है इस्तित है किर्थर सुलेमान और हिंदूकस परवशंकला है इस्तित है एक कुश्यन देखी विस्व की सबसी उची वे नवींतम परवशंकला कौन्ची है विस्व की सबसी उची वे नवींतम परवशंकला कौन्ची है तो हम सभी जानते हैं हिमाले परवशंकला है वो बले से उत्पन परवशंकला जो नवींतम परवशंकला भी है इसे की सबसे नवींतम परवशंकला कौन सी है हिमाले परवशंकला और हिमाले जो परवशंकला है हिमाले और हिंदू परवशंकला है भारत में बरसा करने में स चेत्र को सीत मरुस्थल में तब्दीर कर देती, तो यहां किसी देश के पनपने जैसी इस्तितिया नहीं होती, तो हिमाले परवश्णकला हमें इतना, जो हमारा देश विक्सित हो रहा है, उसका एक बहुत बड़ा करण भी क्या है, हिमाले परवश्णकला यह है, चलिए, नय हमाले से मिल जाती है, अराकान योमा की जो पहाड़िया है, जो कierzon मय अनमयार में मंगाल की खाड़ के साथ के साथ इस्तित हैं, वो हमाले से मिल जाती है, तो चलिए, नय कुछन देखिए, prix्त महाद्वीप किसे कहा जाता है, यहांई सkingव स्ब काते है, किसी कहते है हमारा भारत देश जो Sun continent यानि जोृ महादीब रंता यह हम अभीद और रोग्म हो गया है अब पूरी महादीफ, प्रिकार से कटा हुआ है- हमाले च्धेतर की वज़न समुद्र से घिरा हुआ है, और दूसरा जो जो जक्षिंट हिस्सा यहां पर निवास कोशन देखिए भारत की मुख्य भूमी का अक्छांस ये विस्तार कितना है यह आपका है आटे डिग्री चार मिनिट उत्तर से 37 डिग्री चार मिनिट उत्तर तक भारत देश का अक्छांस ये विस्तार है नेक कोशन देखिए भारत की मुख्य भूमी का देशांतर ये विस्तार कितना है तो हमारे भारत देश की देशांतर ये विस्तार कितना है तो हमारे भारत देश की देशांतर ये भूमी का विस्तार है वो 68 डिग्री 7 मिनिट पूर्व से सत्याणमें डिग्री 25 मिनिट पूरु तक है, कितना है, 68 डिग्री 7 मिनिट पूरु से सत्याणमें डिग्री 25 मिनिट पूरु तक, ऐसी स्थिते में क्या होगा, आपको पता है, देशांतरी जो विस्तार है, उसके आधार पर हमारे यहां पर समिन रिधारन किया जाता है, और नया क्यूशन देखिए, भारत का चेत्रफल कितना है, भारत का चेत्रफल है, वो कितना है, तो भारत का चेत्रफल है, वो 32.9 लाक वर्ग किलोमेटर है, भारत का चेत्रफल 32.9 लाक वर्ग किलोमेटर में भारत देज फैला हुआ है, नया क्यूशन देखिए, भारत का उत्तर से दक्षन तक कितने किलोमेटर तक विस्तार है तो देखे 3214 किलोमेटर 3214 किलोमेटर विस्तार है भारत का 3214 किलोमेटर विस्तार है कहां से कहां तक जम्मु कस्मीर से कन्या कुमारी तक यह जो भारत की मुख्या भूमी है उसके विस्तार की बात यहां पर की जा रही है त लंबा है लंबा है ने कोशन देखिए भारत का पूर्व से पस्चिन कटने किलोमीटर तक विस्तार है तो वहें 2933 किलोमिटर तक नहीं से औराचल प्रदेश से गुजरात-छेत्र तक यह फैला हुआ है 2933 km पूरो से परश्चन तब हम भारत देश फैला हुआ है अर्णाचल प्रदेश से गुजरात तक चलिए, नैक कोश्चन देखिए, भारत का सबसे बड़ा वे सबसे चोटा राज्य कौन सा है, भारत का सबसे चोटा राज्य कौन सा है, तो हम सभी जानते हैं भारत का सबसे भारत में कितने राज्य वे केंदर प्रिसासित प्रदेश हैं, भारत में 28 राज्य वे 8 केंदर प्रिसासित प्रदेश वर्तमान में हैं, भारत की राज़ानिया हम सभी जानते हैं, दिल्ली है, चलिए, नैक कोश्चन को देखिए, हिमाले परवर्शंकला को कितने भागों म मुक्यता वर्गी करत किया गया है तो देखे हिमाले जो परवशंकला है उसको हिमाद्ध भी कहा जाता है क्या सबसे पहले शिवालिक के पहडिया है या सिवालिक और उसके बाद व्रहत हिमालए अत्वां हिमान जी छेद्र आता है े होना चख भागर के उत्तर और उत्री पूर्वि में आपको पता है हिमाले-प्रवार शंक्ला को यह वह लगबंग और हमने class 7th में भी पढ़ाता है, यहां पर ऐसे छेत्रों में कौन से फसलें होती है, जो धलान छेत्रें, कम धलान वारे छेत्रें, वहाँ पर चाय वफलों के बागान होती है, और घाटियों में सबजी और फूल होगा जाते हैं, इन छेत्रों में आस्दियां भी बहुत मात है निरबड़ता है आजीविका का टृक है चलि बने कोशन देखे भारत के किस चेतर हो भारत का अनमानडार कहा जैता है यांए सो हुआ जायाएगा मैंदानी भाग को कहा जायएग्ए रवारत है इसलोगे होती है और और यही कारण है कि यहा haar शर्वादिक जन गरही है यानि शर्वादिक जो जनशन वाला जू चेतर है वो भी मेदानी भाग है वही है बांगर, खादर, तराई और भावर, बांगर, खादर, तराई और भावर, बांगर क्या है, बांगर पुरानी जलोड मिट्टी से जो निर्मित उंचे चेतर है, जो नजिया भैती आई, तो उन्होंने अपनी जो मिट्टी जो लेके आती है, उससे एक मैदान बना दिया, और जहां नई जलोड मिख्या आती हैं जैसे ही जहां बाड़ छेतर है तो वहांपर क्या है पाणी बार बार नई तो ऐसी जमीन को क्या कहा जाता है, भावर चेत्र या भावर मैदानी भाग कहा जाता है, चलिए, ने कोशन देखें, भारत में खनीजी संपदा का बंडार किस चेत्र को कहा जाता है, भारत में खनीजी संपदा का बंडार किस चेत्र को कहा जाता है, तो हम सभी जानते हैं, प प्राइदी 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 प् किस दिसा में बिंधाचल परवशंखला इस्तित है उत्तर डिसा में बिंधाचल परवशंखला इस्तित है नेक्कूशन देखिए नीलगिरी और अन्नमलाई परवत भारत के किस भाग में इस्तित हैं? नीलगिरी और अन्नमलाई परवत भाग में इस्तित हैं? नीलगिरी और अन्नमलाई परवत भाग में इस्तित हैं? नीलगिरी और नीलगिरी की परवत भाग में इस्तित हैं? नीलगिरी और नीलगिरी और अन्नमलाई परवत भाग में इस्तित भाग में इस्तित भाग में इस्तित हैं? दक्षन का जो परवत परवत भाग में इस्तित भाग में इस्तित हैं? दक्षन दीप समू हैं वो क्या कहलाता है? नीकोबार दीप समू और इन दोनों को मिला के क्या कहता है? इसको अंडमान नीकोबार दीप समू हुत्री दीप समू अंडमान दक्षन दीप समू नीकोबार दीप समू और इन दोनों को मिला के अंडमान नीकोबार दीप समू कह लाता है और इसमें कितनी डीप हैं टोटल ?247 डीप है आप कुछुन गल्जान मुखे किस स्थान पर इस्तित है अंडमान के बयरन दीव पर इस्थित है। ये अंड़मान के बयरन दीव पर आज भी भारत का यो थे नाप कुछुन पर चलते हैं भारत का दक्षण तम बिंदू कहां इस्तित है देखे ये भारत का दक्षण तम बिंदू पूंच रहे भारत की मुख्य भूमी का दक्षण बिंदू नहीं पूंच रहे भारत का मुख्य भूमी का दक्षण बिंदू कहां है कन्या कुमारी है लेकिन भारत का दक्षण तम य जुकिन भरत का दक्षिन तम बंदू जो किया है वो दख़त्थ निकुबार का इंद्रापांट कने दिप टूरु को पूछ lata कंते हैं plus यज़ीव में कितनी दीप इस्थित है लह ग्षी हुआँ इसमें इसमें पड़ एगब सकıtय हैं सब इस्थित हैं, नेक क्योश्यन देखिए, भारत में दुर्गम इलाकों में रहने वाले जन समधाय को किस शेणी में रखा जाता है, तो किस शेणी में रखा जाता है, हम सभी जानते हैं, जनजाती कहा जाता है इनको, और जनजाती जो भारत में हैं, वो मुख्यत है कौन-कौन डाफला, ये सबी क्या हैं? जंजातियां हैं, और ये दुरगमी यालाकों में मुक्यताप पाई जाती हैं भानत में दोहजार की जंडगन्ना के अनुसार भारत में कितनी भासाएं और मातर भासाएं बोली जाती हैं? भारत जन्गंडा 2000 के अनुसार, भारत में कितनी भासाएं और मात्र भासाएं बोली जाती हैं? तो देखिए, यहाँ पर 122 भासाएं और 234 मात्र भासाएं बोली जाती हैं. देखिए, इसमें जो important बात यह है कि मात्र भासा क्या होता है? मात्र भासा वो भासा है जो किसी वेक्ति के बच्चमन में उसकी मां के द्वारा मां से बात करने के लिए जो इस भासा का उप्योग किया गया, वो उस वेक्ति की मात्र भासा कहलाती है. देखिए, किसी वेक्ति की मात्र भासा वो भासा है जिसमें वो बच्चमन में अपनी मा उससे बात, जिस भासा में बात करती है, वो भासा उसकी मात्र भासा कहलाती है, ठीक है? तो हमारे यहां पर कितनी मात्र भासा हैं? 234 मात्र भासा हैं और 122 भासा हैं हैं, चली, next question देखिए, भारत में कितनी भासाओं को समवेधानिक दर्जा दिया हुआ है? भारत में कितनी जानते हैं, 22 भासा हैं हैं, जिनको समवेधानिक दर्जा प्राप्त है, भारत में 22 भासाओं को समवेधानिक दर्जा प्राप्त है, और जब भारत की जणगन्ना की बात करते हैं, तो हमें पता होना चाहिए, जो हमारी जणगन्ना के अनुसार, जो हिंदू धर्मावलंबी कितने हैं 78.8% यानि 88.8% है मुसलिम समधाय के लोग जो है वो 14.2% है इसाई समधाय या इसाव धर्माव लंबे कितने हैं 2.3% है सिख धर्म के लोग जो है 1.7% है बौद धर्म 0.7% है और जैन धर्म सबसे कम 0.4% है इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाम क्लास एक का चैप्टर नुबर टू और जैसा की हम हमिशा की तरह बिना देर के स्टार्ट करते हैं कोशन नमबर फर्ष्ट तो चलिए स्टार्ट करें राजिस्थान एक ही कर्ण से पूर कितनी रियासतों में विवक्त था तो राजिस्थान एक ही कर्ण से पूर कितनी रियासतों में विवक्त था तो राजिस्थान जो था 19 रियासतों तीन ठीकानों और एक केंद्र प्रशास जो राजिस्तान को भग३णी का अधार पर कितने भागों में विभख्त किया गया है तो कितने भाग है थार का मरुस्तर, अरावली परवशंकला जो इस विकी सबसे प्राचीनतम परवशंकला भी है, पूर्वी मैदान और दक्षिन पूर्वी पठार चेतर का और क्या गयता है हाड़ोती का चेतर भी कहता है इसको मैप से देखते हैं तो हाड़ोती का पठार ज अरावली परवशंकला तक रावली परवशंकला तक रावली परवशंकला तक रावली परवशंकला तक रावली पहला हुआ है जिसमें राजसान के जो थार का मरुस्तल है कहां से पाकिस्तान की जो सीमा लगती है अंतराश्टी सीमा राजसान से जो लगती है वहां से लेकर अरावली परवर्शन क्ला तक राजसान में फैला हुआ है और लगभग 61% भाग यहां पर फैला हुआ है चलिए ने कुश्चन विश्व का धनी मरुस्थल किसे कहा जाता है तो देखिए इसका आंसर तो आपको इसी सुब से पता है थार के मरुस्थल को क्योंकि हम उसी के बार में बात कर रहें थार का मरुस्थल क्यों धनी कहा जाता है क्योंकि अन्य जो मरुस्थल शेत रहें जिसके बार हमें पहले भी तो इस वज़े से इसको धनी मरुस्तल कहा जाता है, ये छेत्र क्या है, जंशन क्या में भी बहुत है, और आईसान का जो 40% से जंशन क्या है वो इसी छेत्र में निवास करती है, चलिए, नेक क्वेशन देखें, भारतिये महा मरुस्तल यानि Great India Desert किसे कहा जाता है, तो किसे कह बार्डमेट, जैसलमेर, विकानेर में मरुस्तल या भाग जो है, उसको Great India Desert कहा जाता है, इस छेत्र में बालु का इस्थूप, जिसे हम धोरे भी कहते हैं, या नि रेत के टीले, ठीक है, बालु का इस्थूप, या धोरे, या फिर रेत के टीले, ये कहा होते हैं, जो हवा क के साथ अपना स्थान भी बदल लेती हैं, और इस छेत्र में मरुस्तलिय वनस्पतियां भी हमें से और मरुस्तलों की तरह पाई जाती हैं, यह न है? चलिए, नेक कूशन देखिए हैं, राजिस्थान का राज्य पुस्प कॉन सा है, तो हम सभी जानते हैं, रोहिडा जो है वो राज़तान का राज़वरक्ष खेजड़ी है यह जो व्रक्ष है ये भी मरुस्थलिय वनस्पती के उसमें आता है ठीक है चरे यह क्वेशन देखें राजिस्थान के मरुस्थरिय छेत्र में पाई जाने वाली प्रमुक घास कौन सी हैं तो कौन सी हैं कैर सेवन धामन करड और आदिश सेवन धामन और करड जो हैं यह कैसी हैं यह घास मरुस्थरिय घास है जो राजिस्थान के थार मरुस्थ थोर, लाना, भोग, आरणा, ये सभी क्या प्रमुक झाडियां हैं जो इस छेत्र में पाई जाती है, जैदी क्योशन देखी, इंद्रा गांदी नहर परयोजना की द्वारा किस नदी का जलाया गया है? इंद्रा गांदी नहर पडियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है तो किस नदी का 17 नदी का जो पानी है और राजिस्थान नी इंद्रा गांदी नहर पडियोजना की द्वारा लाया गया है ताकि जो पश्चिमी मरुस्थलिय चेत्र है उसका मरुस्थलिय विस्तार ना हो और वहाँ पर भी सिचाई की साधन विक्षित किये जा सकें इसलिए इंद्रा गांदी नहर पर्योजना प्रहरम किये गई थी और जो सत्लम नजी का जन लेकर आती है नैक प्रह्चन देखिए राइस्थान के कितने अपर प्रति स्थ खेत्र में अरावली परवस्थ रंक्ला फैली हुई है principle और यह दक्षिन में गुजरात के खेड ब्रयो यह गुजरात राज्य है उसका जो खेड ब्रह्मा चेत्र है, वहां से उत्तर में दिल्ली तक ये 600 बाण में 692 किलो मेटर लंबी है, ठीक है? और अरावडी चेत्र राईस्थान का सबसे मुचा चेत्र है, जो राईस्थान की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? रावडी परवशंकला को ही राईस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है, उसका कारण क्या है? यह मांसुनी पावनों को रोकता है, जिसे दर्षणिया पूरी राजिस्थान वर्साप में सहयता मिलती है, यह पैशिम भाग में मरुस्तली विस्थार को रोकता है, इस वाज़े से पूरी जो राजिस्थान है वो मरुस्तली छेतर नहीं ही, बहुत सी नजियों का यह यह पूरी मेदान भारत की किस मुख्य नदी का विस्तरत मैदानी छेत्र का हिस्सा है? जो पूर्वी मैदान है, वो चंबल, बना, असबान, गंगावे, सहयक नदियों से बना हुआ है, उनके मैदानों से बना हुआ है, राइस्थान का जो पूर्वी मैदान छेत्र है, वो किसे है, चंबल, बना, असबान, गंगावे, सहयक नदियों से मैदानों से बना हुआ है, और यह वास्टिकता में देखा जाए तो विश्चत रूप में गंगा का जो मैदानी चेत्र है उसी का यह इसा भी है और जब मैदानी चेत्र की जब में बात कर रहा है कि नदी के मैदानों चेत्र की बात करते तो हमें पता है यहां जन गनत्व सरवादिक होता है जब राइस्थान का ये जो छेत्र है मात्र 23 पृतिसत है और इसमें जो जनसंख्या है राइस्थान की 40 पृतिसत जनसंख्या इसी छेत्र में निवास करती है तो यह राहिस्थान का भी सरवादिक जनगनातु का भी छेत्र यह है, स्वाधी ने क्रूशन देखें, उत्खात भूमी या बैडलेंड टॉपलोजी किसे कहा जाता है, देखें उत्खात भूमी क्या है, अपर्दन के काण बनी उबर खावर भूमी, जिसे बीहर या डांग यह राहा करते हैं, जो अपर्दन के काण बनी जो उबर खावर भूमी है, यह बीहर या डांग जेत्र कहलाती है, और जब हम इसकी बात करें तो यह बैडलेंड टॉपलोजी है, जो सबसी ज़्यादा जो इस छेत्र है, यह छेत्र चंबल नदी के सहारे, कोटा से धौल्प जो तलताहे है । कोटा से द्धॉलपूर तक यह चेत्र यानि जू कोटा से धॉलफीर तक फैला हुआ है एक क्योर्शन देखें। राजिस्थान के किस चेत्र में महीं का मेदान इस्तित है। तो राजिस्थान के दक्षणी भाग में 20R तुरताब जिलो किसे कहा जाता है तो देखें मैदान जो माही मैदानी छेत्र है उसमें 56 गाओं का और 56 नदी नालों का एक समुव है जिसको चपन का मैदान कहा जाता है नेक्ट क्वेशन देखें जो इसके अधिकान जो भूमी है अधिकान जो मिटी है वो लावा निर्मित और मध्यम काले रंकी है मध्यम काली है और राजिस्थान के अन्य पठारों में जैसे उडिया हुए आबू, भौराट, मेसा, उपरमाल, लसाडिया के पठारा आदी है कौन-कौन से हैं पुडिया, आबू, भौराट, मेसा, उपरमाल और लसाड़िया चले नएक कुर्शन देते हैं राजिस्थान में मुख्यताय कितनी प्रकार की जलवायू पाई जाती है। दक्षनी पूर्वी जालावाड में अती आद्र जलवायू पाई जाती है। समुद्र से जो दोली है, अरावली प्रवत की जो इस्तिती है और जो प्रजेस का जिस प्रिकार से विस्तार है यह सभी इस चीज के कारक हैं कि इसमें इतनी प्रिकार की जलवायू पाई जाती है। सब्सक्राइब जाती है। सब्सक्राइब जाती है। सब्सक्राइब जाती है। सब्सक्राइब जाती है। जुलाई से सिप्तंबर महा में वर्शारी तो आती है। जो 95% जो वर्सा है, वो कहां से होती है, वो मांसुनी पवनों द्वारा होती है, किसे मांसुनी पवनों द्वारा आती है, और मांसुनी पवनी अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दो जगे से आते हैं, कहां कहां से आते हैं, राजिस्तान में जो मांसुनी पवनी आते हैं, वो आती है एक तो अरब सागर से और एक बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की जो वर्सा होती है वो कहा होती है वो दक्षणी राजिस्थान में होती है अरब मांसुन द्वारा जो वर्सा होती है वो किस चेत्र में होती है राजिस्थान के दक्षणी राजिस्थान में वर्स बंगाल की खाड़ी से जो मांसुन आता है वहां से ज्यादा वर्सा होती है इसी वज़े से जो पूर्वी खेत्रे वहां मैधानी भाग ज्यादा अच्छे से विक्सित है क्योंकि वहां वर्सा चेत्र काभी अच्छा है ठीक है चलिए राइस्थान में बंगाल की खाड़ी का मांसुन किन छेत्रों में मुखित्ता वर्सा करता है राइस्थान की सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है, तो हम सभी जानते हैं, राइस्थान की सबसे कम वर्षा जैसल मेर में होती है, और यह लगबग 10 cm से भी कम हो सकती है, यह कितनी हो सकती है, जैसल मेर में लगबग 10 cm से भी कम हो सकती है, जब सबसे ज्यादा वर्षा जिस होती है next question देखिए अरावली के सहारे फिलिंदा ब्लैंक या खाली स्थान सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा रायस्थान को दो भागों में विभाजित करती है तो सबसे पहले तो इस question को समझज़ने के लिए आपको यह पता होना जी कि सम वर्षा रेखा क्या है तो देखें सम सम वर्षा रेखा होती है मांचित्र पर समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली कालपनिक रेखा मांचित्र पर समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली कालपनिक रेखा होती है उसको क्या कहा जाता है सम वर्षा रेखा का जाता है तो हमारे राजिस्था और पुर्वी खेत्र जो पूर्वी राइजथान में वनकति क्या हूए अरावली प्रवस्णक लाने, तो प्षिमी बाग में 50 cm से कम वर्सा होती है, और पूर्वी बाग में 50 cm से अधिक वर्सा होती है, चली, next question देखिए, हिमाले से आने वाले ठंडी पवनओं को क्या कहाः जाता है, सीथलेहर कहा जाता है, लेकले ठंडी भी जल्दी होते हैं, यहां 0 भी तताफ़ान हो जाता है, मावट किसे कहा जाता है तो ये था अपका इस चप्टर का आखरी कोशन चनलास 8 का चप्टर 3 और चप्टर का नाम है जल संसाधन तो चलिए हमेशा की तरह बिना देरी के श्टार्ट करते हैं कोशन नम्मर 1st अप वह तंत्र किसे कहा जाता है मुख्य नदी वे सहायक नदियां दारा जल प्रवाह की जो विशेश वरिश्ता है उसको क्या कहा जाता है? अफवाह तंत्रिया प्रवाह प्रणाली कहा जाता है. मुख्य नदी के सहायक नदियों दोरा जल प्रवाह की जो विश्य स्वेश्था है, जल जहां-जहां से बहकर आता है, वो क्या कहलाता है? उस नदी का अफवाह तंत्रिया प्रवाह प्रवाह प नेक कोशन देखते हैं, जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है, जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है, तो देखिए, दो अपवाज छेत्रों की मद्धे की उच्छ भूमी, जो वर्सा को जल को विभिन्न दिशाओं में प्रवावित करती है, दोज अपवाज छेत्रों के मद्धे की उच्छ भूमी जो वर्सा को जल के विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित करती है, जैसे कि राजिस्थान में जब उच्छ भूमी की बात करी जाए, तो उच्छ भूमी शरवादिक जो होती है, रावली परवत माला की वह ज़े से डभ कि वर्षा की स्थिती में दोनों में राद दिन का अंतर है या आप जानते हैं एक तरफ मरुस्तल है और एक तरफ मैदानी भाग है है ना चलिए नेक कोशन देखें राजिस्थान के अपवाहत अंतर को कितने भागों में विभक्त किया गया है तो देखें राजिस्थान के जो भाग है वो तीन भागों में विभक्त किये गये हैं बंगाल की खाड़ी दूसरा कौँचा है अरफ सागर और तीसरा आंतरिक अपवाहत अंतर तो देखें बंगा अरावली परवत से पूर्वी भाग में बहकर जल बंगाल की खाडी में जाता है। बंगाल की खाडी में बंगाल की खाडी में जाता है। तो वो क्या कहलाता है। अरव सागर का अपवाहतंत्र कहलाता है। और राजिश्चान का जो तीसरा अपवाहतंत्र है वो है आंत्रिक अपवाहतंत्र। इन नदियों में क्या होता है। पानी आता है लेकिन भूमिगत हो जाता है। जैसे घगण नदि हैं, बानगंगा नदि हैं, कांतली नदि हैं, साबी, रूपारेल और मेडा यह वो नदियां हैं जिनका जो अपवाहतंत्र हो जाता है। ठीक है, चलिए, नएक कोईशन देखिएं, चंबल नदि का उदगम किस स्थान से है, मध्य प्रदेश में बिंधाचल परवत के जनापाव से, देखें यह जब नदियों की बात आती है, तो कुछ चीज़ें बहुत इंपोर्टेंट होती हैं, जिसमें सबसे इंपोर्टें चंबल नदि का उदगम, यहाँ पर इतनी ही इंपोर्टेंस रखता है, चंबल नदि का उदगम कहां से है, मध्य प्रदेश में बिंधाचल परवत्तों से है, जहां जनापाव जितर से है, ठीक है, चलिए, नेक कोईशन देखिए, चंबल राजिस्थान के किस छेतर में प एंटर होती है, और एक कोटा, बूंदी, सवाई माधोपूर, करॉली और धौलपूर में बहते हुए, उत्तर प्रदेश में वापे से यमना में चली जाती है, है न, यह किस की सहायक नदी है, यह चंबल जो है, वो यमना की सहायक नदी है, इसलिए पानी कहां गिरेगा, य चंबल नदी की सहायक नदी है, चंबल नदी की सहायक नदी है, चंबल नदी की सहायक नदी है, बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंद, पारवती आदी, यानि बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंद और पारवती आदी जो नदी है, वो चंबल की सहायक नदी है, चली, नयक क्वेश्टन देखने, राजिस्थान की औध्योगिक नगरी किसे कहा जाता है, और कोटा चम्बल के किनारे इस्थित है', है नूद्हस्टन देखिए, बनास नदी का उद्गम इस्थल कौन सा इस्थान है? बनास नदी का उद्गम इस्थल कौन सा है? कहां है ये बनास नदी का उद्गम? तो देखें, राज समन जिले में खमनोर की पहाडियां हैं राज समन जिले में खम्नोर की पाहडीयों से बनास नदी का उद्गम होता है, ये question देखें, किस नदी का जल गरहन छेतर राईजिस्थान में सरवादिक है? तो किस चित नदी का है? बनास नदी का बनास नदी देखें राज समंद, चित ओडगर, भील वाड़ा, टौंक, जिलों में बहकर सवाई माधुपुर में रामिश्वर के निकट चंबल नदी में मिल जाती है कहां से बनास नदी जो है किसकी साहिक नदी है चंबल नदी की साहिक नदी है और ये राजसमंद होते हुए राजसमंद चित्तोरगर राजसमंद से तो ये प्रारम भी हो रही है राजसमंद जिले के खमनोर की पाड़ियों से प्रारम होती है फिर वहाँ से चित्तो औरगर, भीलवाडा, टॉंक जिलों में बहते हुए सवाई मादूपूर में रामेश्वर के निकट चंबल नदी में गिर जाती है ठीक है? चलिए, ने कोशन देखिए राजिस्थान में बहने वाले सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी नदी है सबसे बढ़ी? बनास नदी, 480 किलोमिटर देखिए, यहाँ पर कोशन कई प्रकार से आता है तो जब बनास नदी की बारे में जब हम बात करते हैं तो बनास नदी के वल राजिस्थान में बहने वाली नदी है तो जो बनास नदी है वो 480 किलोमिटर राजिस्थान में बहती है तो यह यहाँ कि यादर के राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी के बारे में पून सीदा है तो बनास नदी है और राजिस्थान में बहने वाली जो बहार से भी आती है वो अगर सबसे लंबी नदी पूछी जाए तो चंबल नदी आती है केवल राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास नदी है और राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी चंबल नदी है दोनों में आपको अंतर समझना होगा बनास नदी केवल राजिस्थान में बैती है बनास नदी कितने लंबी है? करीवन 480 क्लोमेटर ये लंबाई में बैती है नेक कोशन देखें राजिस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है? बनास बेड़च और मेनाल नदियां है उनका जो संगम इस्थल है कहां पे है ये बिगौद भीलवाड़ा में बनास, बेड़च और मेनाल नदियां हैं इनका जो संगम इस्तल है उसको राज्जिस्थान का त्रिवेणी कहा जाता है और ये बिगौद भीलवाड़ा में इस्थित है नेक्ट कोशन देखिए टॉंक वे सवाई माधोपुर किस नदी के किनारे इस्थित है ये काफी important questions है और ये बार बार repeat भी होते हैं याद रखेगा बनास नदी के पास टॉंक वे सवाई माधोपुर इस्थित है चलिए नेक्ट कोशन देखिए बनास नदी की सहयक नदियां कौन सी है बनास नदी की सहयक नदियां कौन सी है कौन सी है कोठारी गंभीरी खारी मोरेलादी ये क्या है बनास नदी की सहयक नदियां है कोठारी गंभीरी खारी और मोरेल जो नदियां है वो बनास नदी की सहयक नदियां है चलिए नेक कोशन देखिए लूनी नदी का उद्गम के सिस्थान पर है लूनी नदी का उद्गम के सिस्थान पर है तो किस सिस्थान पर है बच्चों गोविंद गड़ जो कि अजमेर में है गोविंद गड़ के निकट है और ये जो लूनी नदी थी ये सरस्वति ये सागर्मती नामक धाराओं के संगम से मिलकर बनी है क्या है गोविंद गड़ के पास अजमेर में सरस्वति ये सागर्मती नामकी दो धाराएं है उनके संगम से जो नदी निर्मान होता है वो क्या है लूनी नदी है तो ये ऐसी नदी है जो दो धराओं के दो जल धराओं के संगम से बनती है जिन धराओं का नाम एक का नाम सरस्वती है और एक का नाम सागर्मती है चलिए, नेक कोशन देखिए लूनी नदी का जल किस इस्थान तक मीठा पाया जाता है लूनी नदी का जल किस इस्थान तक मीठा पाया जाता है देखें लूनी नदी का जो पानी है वो पूरा की पूरा मीठा नहीं है कुछ जगे पर वो खारा भी है तो केवल कुछ इस्तान तक जो प्राणमर से लेकर कुछ इस्तान तक ही वो मीठा पाया जाता है तो बालो तरह जो बाडमेर में है बालो तरह बाडमेर में लूनी नदी का यहां तक ही जो पानी है वो मीठा पाया जाता है और उसके बाद ये खारा हो जाता है ठीक है, चलिए, नेक क्वेशन देखें, लूनी की सहायक नदियां कौन सी हैं, लूनी की सहायक नदियां कौन सी हैं, जोजरी, बांडी, जवाई, मीठडी, खारी, सूकडी, सागी और गुहिया, कौन कौन सी हैं, जोजरी, बांडी, जवाई, मीठडी, खारी, सूकडी, साग और गुहिया ये लूनी नदी की साहिक नदियां हैं चलिए नेक कोशन देखते हैं लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है कच्छी खाड़ी में कहां पर लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है कच्छी खाड़ी में देखिए किसी नदी का उदगम इस्थाल और एंडिंग पॉइंट ये दोनों बहुत इंपोर्टेंट होते हैं तो इन चीजों को आप याद रखेगा लूनी नदी कच्छ की खाड़ी में गिरती है नेक कोशन देखें माही नदी का उदगम इस्थाल कहां इस्थित है माही नदी का उदगम नदी का उदगम होता है चलिए नेक कोशन देखते हैं माही नदी किस खाड़ी में गिरती है किस खाड़ी में गिरती है किस खाड़ी में गिरती है खंबात की खाड़ी में माही नदी किस खाड़ी में गिरती है खंबात की खाड़ी में चलिए नेक कोशन देखें माही नद निर्मित मुख्य बांद किस नाम से जाना जाता है। तो देखिए यह बहुत famous है और यह है माही बजाज सागर बांद। जो है वो माही नदी पर निर्मित मुख्य बांद है। चलिए, next question देखते हैं। माही नदी की सहयक नदियां कौन सी हैं। तो माही नदी की सहयक नदियां हैं सौम वे जाखम जो नदियां हैं वो माही नदी की सहयक नदियां हैं। नेक कोशन बांगंगा नदी का उद्गम स्थल्क कहा इस्थित है तो बांगंगा कहां उद्गमित होती है जैपूर जिले में जो अरावली की बैराट की पहाडियाँ है जैपुर जिले में अरावली की बैराट की जो पाढ़ियां हैं वहां से बान गंगा नदी का उद्गम होता है जैपुर जिले में अरावली की बैराट पाढ़ियों से बान गंगा नदी का उद्गम होता है नेक कोईशन देखी, अर्जुन की गंगा किसे कहा जाता है? अर्जुन की गंगा किसे कहा जाता है? तो अर्जुन की गंगा किसे कहा जाएगा? बान गंगा को कहा जाता है. अर्जुन की गंगा बान गंगा को बान गंगा जो नदी है उसको अर्जुन की गंगा कहा जाता है. नेक कोईशन देखें, कौन सी नदी भरतपुर के घनापक्छी राष्ट्रे उध्यान में भूमिगत हो जाती है, तो कौन सी नदी है, बानगंगा नदी ही वो नदी है, जो भरतपुर के घनापक्छी राष्ट्रे उध्यान में भूमिगत हो जाती है, ठीक है, चलिए, नेक क गगर नदी का उद्गम किस स्थान से हैं? गगर नदी जो प्राचीन सरस्वती नदी की साहयक नदी थी। कालीन सरस्वती नदी ये क्या थे राजिस्थान में होकर बहती हुई थी ऐसा माना जाता है और गुजरात में भरूच के पास जो अरब सागर है उसमें गिरती थी लेकिन सरस्वती नदी लुप्त हो चुकी है बिलकुल ठीक है तो ये उसकी सहयक नदी हुआ कर दी थी जो कि स इसी वजए से आंतिक प्रभावाली सबसे लंबी नदी कही जाती है आज भी जो कि प्राचीन सरस्वती नदी की सहयक नदी हुआ करती थी चलिए नैक कोशन देखिए घगर नदी राजिस्थान के किस जिले से प्रवेस करती है तो किस जिले से प्रवेस करती है हनमानगर से हनवानगर से घगर नदी राईस्थान में प्रिविस करती है और स्री गंगा नगर में जाकर भूमीगत हो जाती है चलिए, नेक कोशन देखी जवाहरलाल नहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर किसे कहा था? किसे कहा था? भारत की जो बहुत देश्य नदी घाटी पर्योजनाओं को जवाहरलाल नहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर कहा था देखे यह कोशन बहुत बार रिपीट हुआ है एक कमप्टीशन लाइन में तो आप इसको बहुत इंपोर्टेंट यह कोशन है इसको हमीशा याद रखेगा यह बहुत बार रिपीट होता है और कोई अतिशोक्ती नहीं होगी अगर यह दुबार आ जाए तो है ना? तो इसको जरूर याद रखेगा नेक कुशन देखिए बैराज किसे कहा जाता है? बैराज किसे कहा जाता है? तो इसका अंसर है सिचाई उद्देश से प्राकर्तिक जल बहाव की दिसा को परिवर्टित करने के लिए जल सौत में बनाया गया बांद यानि कोई नदी आ रही है मानिए और हमें चाहिए कि हम सिचाई के लिए पानी निकाला है तो हम क्या उसका जो दिसा मोरने के लिए क्या करते हैं? उसके दिसा परिवर्टन के लिए एक बांद बना देते हैं तो वो क्या कहलाएगा? वो बैराज कहलाएगा ठीक है? तो सिचाई उद्देश से प्राकर्तिक जल बहाव की दिसा को लिए जो जल सौत में बनाया हुआ बांध है वो क्या कहलाता है बैराज कहलाता है चलिए नहीं कोशन देखिए फीडर किसे कहा जाता है जो जो फीडर होता है किसी मुख्य नहर का हिस्सा जहां पानी का उपयोग नहीं किया जाता याद रखिए किसी मुख्य नहर का वो हिस्स जहां पानी का उप्योग नहीं किया जाता, वो क्या कहलाता है, वो feeder कहलाता है, question 31st है, feeder किसे कहा जाता है, तो feeder किसे कहा जाता है, किसी मुख्य नहर का हिस्सा, जहां पानी का उप्योग नहीं किया जाता, किसी मुख्य नहर का वो हिस्सा, जहां पानी का उप्योग नहीं किया जाता, वो क्या कहलाता है, फीडर कहलाता है, नेक कोशन देखिए, चंबल परियोजना किन राजियों का संयुक्त प्रियास है, तो किन राजियों का है, राजिस्थान और मध्य प्रिदेश जो राजे सरकारे हैं, उनका ये संयुक्त परियोजना है, चंबल परियोजना, चंबल परियोजना के तहट कौन से बांध बनाए गए हैं? देखिए ये जो परियोजना है ये का राज स्थान और मध्य प्रदेश दोनों के जल्विद्धुत और सिंचाई में सहयक है ठीक है? और इस वज़े से ये इंपॉर्टेंस रखती है और इस बांध है उनके नाम आ होने चाहिए तो कौन-कौन से बांध है? गांधी सागरबांध मंसौर मध्य प्रदेश में बनाया हुआ है दूसरा है राणा सागरबांध चित्तोरगड में हैं तीसरा आपका है जवाहर सागरबांध जो कोटा में इस्थित है और चौथा है आपका कोटा बैराजबांध कोटा बहराजबांद जो कोटा में ही इस्तित है तो गांधी सागरबांद, राणा सागरबांद, जवाहर सागरबांद, कोटा बहराजबांद ये चार बांद हैं जो चमबल परयोजना के तहत बनाए गए हैं चलिए, नेक कोशन देखिए, माही बजाज सागर परियोजना किन राजियों का संयुक्त प्रियास है, तो किन राजिस्थान वे गुजरात, ये दो राजिये हैं, जो माही बजाज सागर परियोजना में संयुक्त प्रियास ने किया है, ठीक है, राजिस्थान वे गुजरात क सेयुत परियोजना है, ये माही बजासागर परियोजना, जो माही नदी पर निर्मित है, जो कहाँ पर निर्मित है, माही नदी पर निर्मित है, और ये सिचाई पे जलवे जल विद्धुत के लिए इस परियोजना का निर्मान किया गया है, चलिए, नैक कोशन देखिए, बी बिसलपूर परियोजना किस स्थान पर निर्मित है। मुख्य उद्देश क्या है तो विशलपुर बान जो है जैपुर अजमेर और टॉंक में पेजल की जो परिशानी है उसको समाप्त करने के लिए इस परियोजना का निर्मान किया गया था बीसलपुल परियोजना का मुक्खे उदेश जैपुर अजमेरवे टौक में पेजल विवस्था करना है सरदार शरौवर परियोजना किन राज्यों का संयूक्त प्रियास है राजिस्थान, गुजरात, मध्य प्रिदेश और महराश देखें ये बहुत important है क्योंकि इसमें चार चार राजे परियोजना में संयुक्त के आसरत हैं कौन-कौन से राजेस्थान, गुजरात, मध्य प्रिदेश और महराष्ट की संयुक्त परियोजना है सर्दार सरोवर परियोजना चलिए, next question देखें सर्दार सरोवर परियोजना किस नदी परिस्थित है? दक्षिन पर्षिम में एक नहर बनाकर लाए गए जल को बाड मेरता था जालोड जिलों में सिच्चाई वे पेजल की विवस्ता इस सर्दार सरोवर परियोजना से की गई है इस चीज़ का आपको याद रखना है next question देखें जवाई परियोजना, सौम अंबा कमला परियोजना, जाखम परियोजना और मानसी वाकल परियोजना किन जिलों में सिच्थित है? जवाई परियोजना, सौम अंबा कमला परियोजना, जाखम परियोजना और मानसी वाकल परियोजना किन जिलों में सिच्थित है? तो देखें, जो करम सहब पाली, यानि जवाई परियोजना कहां परियोजना परियोजना है? चलिए, नेक कोशन देखें, राजिस्तान की पहली नहर किसे कहा जाता है? राजिस्तान की पहली नहर किसे कहा जाता है? तो राजिस्तान की जो पहली नहर है, वो क्या है? कौन सी है? गंग नहर जो है, उसको राजिस्तान की पहली नहर कहा जाता है. गंग नहर का निर्मान किस व्यक्ति से सम्मंदित है तो गंग नहर का निर्मान जो है बिकानेर महराज गंगा शिंग जी ने 1927 सीस्वी में फिरोजपूर पंजाब के निकट बांध निर्मित करवाया था जहां से ये गंग नहर का निर्मान किया गया है दीकानेर महराज गंगा सिंग जिनके नाम से ये गंग नहर है 1927 सीस्वी में फिरोजपूर जो कि पंजाब में इससे थै वहाँ पे बांध निर्मित करवाया था जहां से इस गंग नहर का निर्मान किया गया है तो कौन है महराज गंगा सिंग इससे सम्मंदित वेक्टी हैं चलिए, next question देखिए, गंग नहर का निर्मान किस नदी पर किया गया है, तो जो गंग नहर है, वो 17 नदी पर इस्ठित हैं, गंग नहर जो है 17 नदी पर इस्ठित हैं, और वर्तोमान में स्री गंगानगर में सिचाई हितु इसका उप्योग किया जाता है, वर्तमान में जो गंगनेहर है उसका स्री गंगानगर की सिचाई हितु उपयोग किया जाता है नेक कोशन देखें इंद्रा गांधी नहर परियोजना का सुझाव किसने दिया था? इंद्रा गांधी नहर परियोजना का सुझाव किसने दिया था? नेक कोईशन देखिए, हरी के बैराजबांद किस नदी पर और निर्मान कब प्रारम हुआ तो इसका अंसर है, 1952 में तो ये प्रारम हुआ था और सतलज एवं व्यास नदी के संगम पर ये हरी के बैराजबांद निर्मित है, याद रखिए, ये एक नदी नहीं है, सतलज और व्यास दोनों नदियों के जब संगम इस्थल है, वहाँ पर हरी के बैराजबांद का निर्मान 1952 इसवी में किया गया, चलिए, नेक कोईशन देखिए, इंद्रा गांदी नहर परियोजना में मुख्य नहर की लंबाई कितनी है, जो कितनी है, 649 किलो मीटर, 649 किलो मीटर है, और जो इसमें वितरिकाएं हैं, वितरिकाएं क्या होती है, नहर से जो छोटी छोटी और छोटी नहरें जो निकाल जाती हैं, जो पानी का वित्रन का कारे करती हैं सिचाई के लिए उनकी लंबाई 8000 किलोमीटर है जो इंद्रा गांदी नहर से जो वित्रकाई निकाली गई हैं वो 8000 किलोमीटर लंबी लगभग हैं और सीचित छेत्र कईवे 19 लाख हेक्टेर जो भूमी है वो इससे सीचित की जाती है नेक कोशन देखें हरीके बेराज से हनुमान गढ़ के मसीतावली तक निर्मित फीडर नहर की लंबाई कितनी है कितनी है 204 किलोमीटर है कितनी 204 किलोमीटर नेक कोशन देखें वर्तमान में नहर का अंतिम बिंदु कहां तक है देखी ये काफी important है और इसका आपको बार-बार याद भी रखना चाहिए गढ़रा रोड बार मेर तक कहां तक गढ़रा रोड देखी इस मैप में भी दिखाई दरा है यह जो गढ़रा रोड है बार मेर तक यहां तक यह संगम इस्तल है हरी के बैराज बांध जहां बनाया गया है यहां से निकलते हुए यह होते हुए इस तरह के से राजसन में एंटर होती है और जैसल मेर होते हुए बार मेर जाते हैं यहां गड़ा रोड पर यह समाप थूर सुकी है चलिए नेक कोशन देखिए इंदरा गांधी नहर के पूर्वी भाग में धलान ना होने के कारण किस प्रकार की नहरे बनाई गई हैं तो देखिए जब धलान नहीं होती है तो उत्थापक नहरे उत्थापक मतलब लिफ्ट जो नहरे होती हैं उनका निर्मान यहां पर करवाया गया है उत्थापक नहरे या लिफ्ट जो नहरे हैं उनका निर्मान यहां पर करवाया गया है नेक कोशन देखिए किस नहर प्रणाली को मरू गंगा भी कहा जाता है किस नहर प्रणाली को मरू गंगा भी कहा जाता है तो देखें मरू का अर्थ होता है मरुस्थल मरुस्थल से लिया जाता है तो मरुस्थल की गंगा कौन सी है इंद्रा गांधी नहर प्रणाली जो है वो मरू गंगा कहा जाता है इसे चलिए नेक्स देखिए एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली कौन सी है एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली कौन सी है तो वो भी इंद्रा गांदी नहर परणाली ही जो है एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली है नेक कोशन देखें जैसमन जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई है निर्मित करवाया था कहाँ पर गोमती नदी पर इसका निर्मान करवाया गया है महराणा जैसिंग के द्वारा और कब करवाया गया है 1687 से 1691 तक ओके चलिए नेक कोशन देखें विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील कौनसी है तो कौनसी है वो जैसमन जो जील है जैसमन जील जो है वो विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील है विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील कौनसी है जैसमन जील नेक कोशन देखें फतेह सागर जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई फतेह सागर जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई तो देखे इसके नाम में ही महराना फते सिंग जी का नाम छुपा हुआ है तो फते सिंग जी जो महराना थे उनके द्वारा जील का निर्मान करवाया गया था और आहर नदी पर इसका निर्मान करवाया गया था उद्देशे क्या था उद्देशे बहुत नॉर्मल सा था वर्षा रितु का जो एक्स्ट्रा जो जल था जो बहुत ज़्यादा आ जाता था उसको चिकलवास नहर का निर्मान कर आया और उसके द्वारा फतह सागर तक पहुँचाया ये काम इसका था क्या था वर्षारितु का ज़ादा पानी जो आ जाता था उसको चिकलवास नहर के द्वारा फटैसागर में जो पहुंचाना था इस कारण से फटैसागर जील का निर्मान करवाया था चलिए next question देखिए फटैसागर जील कहां इस्तित है उद्वापूर के पश्चिमुत्तर में 6 किलोमेटर दूरी पर चिकलवास गाउं के निकट देखिए चिकलवास गाउं से चिकलवास नहर के द्वारा किसका पानी पहुंचाया जा रहा था किसका पानी पहुंचाया जा रहा था फटैसागर जील का जो पानी था वो फटैसागर जील का पानी फटैसागर में किसके द्वारा पहुंचाया जा रहा था चिकलवास नहर के द्वारा और यह कहां इस्तित है चिकलवास गाउं में ही निकट इस्तित है फटैसागर जील ठीक है? चलिए. नेक कोशन देखिए. उदैपूर बेसिन में निर्मित मुख्य जला से कौन से हैं? तो कौन से हैं? गोवर्धन सागर, दूद तलाई, पिछोला जील, अमरकुंड, कुमारिया तालाब, रंग सागर, सरूप सागर और फते सागर. कौन-कौन से दुबारा में रिपीट करता हूँ? गोवर्धन सागर, दूद तलाई, पिछोला जील, अमरकुंड, कुमारिया तालाब, रंग सागर, स्वरूप सागर और फते सागर आदी जो मुख्य जला से हैं जो उदैपूर बेसिन में निर्मित कराए गए हैं. नेक कौशन देखी, किस सासक द्वारा कृतिम रूप से जल को मूड कर इस्थायत्व प्रदान किया गया था? किस सासक द्वारा कृतिम रूप से जल को मूड कर इस्थायत्व प्रदान किया गया था? तो कौन थे वो? वो महराणा राज सिंग प्रथम द्वारा ऐसा कारे किया गया था? नेक कौशन देखी, मेवाड का तीर्थिस्थल उभेश्वर छेत्र में वर्षा रितों में बहने वाली नदी को किस नदी में मिला दिया गया किस नदी में? मौरवानी नदी मौरवानी नदी में इस वानी को मिलाने के लिए जो वर्षा रितों की बहने वाली नदी थी उसको मौरवानी नदी में मिला दिया गया था चलिए नएक कुशन देखिए मेवाड का तीर्थ इस्थल उभिश्वर छेत्र के अत्रिक्त जल को किन सागरों तक पहुँचाया जाता है मेवाड का जो तीर्थ इस्थल उभिश्वर छेत्र था उसका अत्रिक्त जल को किन सागरों तक पहुँचाया जाता है तो इसका अंसर क्या है, जन सागर वे फते सागर, जन सागर और फते सागर तक है सारे पानी को पहुंचाया जाता है, ठीके, और यह जो था, इसका निर्मान करवाया गया था, जो 1670 से 1675 के मद्धे इसका निर्मान कराया गया था, इसका काम कराया गया था, इसके आगे हमें देखते हैं चोटा सा मैप जो आपको उद्धैपूर सहर के जो जील का जो मैप है वो आपको दिखा देगा फथे सागर जील कहा है देखी ये रही पिछोला जागर जो जील है वो यहाँ पर है मूरवानी नदी इसकी हम अभी बात कर रहे थे चीक है जो अबेश्वर जो छेत है और ये विश्व में अपने आप में बहुत सर्वुच एक जल सनरक्षन का उधार्ण भी है तो इसी के साथ आपका होता है चेप्टर श्मा प्लास 8 का चेप्टर नबर 4 जिसका नाम है भूमी, संसाधन और क्रिसी तो चलिए हमेशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते कॉशन नबर 1 विश्व का कितना प्रितिसद भूमी क्रिसी भूमी है यानि विश्व का जो टोटल भूमी या धरातली छेतर है उसका कितना प्रितिसद भाग भूमी के लिए उप्योग किया जाता है तो कितना उप्योग किया जाता है मात्र 11 प्रितिसद भाग क्रिसी भू स्वामित्व के आधार पर भूमी को कितने भागों में विभाजित किया जाता है धरातल की उपरी परत जिसमें वनस्पती और जीवों के सड़े गले अंस को क्या कहा जाता है और आपको पता है कि हुमस जो है जो खनीच पदार थे हुमस का जो सही मिशन अगर हो तो मिट्टी को वही उपजाओ बना देता है चलिए धरातल पर पाई जाने वाली असंगठित पदार्तों की उपरी परत हुमस सही क्या कहलाती है तो देखिए हम सभी जानते हैं लेकर पारिभाजिक तो इन चीजों को पहचान नहीं पाते हैं तो इसको क्या है मिट्टी की परिभासा है ये जिसको हम मिट्टी कहते हैं तो मिट्टी क्या होती है धरातल पर जो उपरी परत जो पाई जाती है असंगठित पदार्तों की जो उपरी परत है जिसमें हुमस भी सम्मिलित होती है वो क्या कहलाती है मिट्टी कहलाती है ठीक है और ये बंती कै ये बड़ी बड़ी चटानों के छोटे चोक्रे जब बारी टुक्रे हो जाते हैं तो ये मिठी बनने के एक प्रिक्रिया है। मिठी का निर्मान चटानों से प्राप जिसे खनी, जय पदारत और भूमी पर पाये जाना वाले कई अन्य तत्वों से होता है। चलिए, next question देखें, मिठी को किन आधार पर सामनेतर विभाजित किया जाता है, तो देखें, मिठी को दो आधार पर मुखितर विभाजित किया जाता है, एक रंग की उपर आधारी, जैसे काली, लाल, पीली, पूरी, मिठी आधी, है ना, और दूसरा है प्रकृति के आधार पर, वो कैसी है, तो जैसे दोमट मिठी, दोमट मिठी को और क्या कहते है, जलोड मिठी, अलुवील, जो मुखितर नदियां लेके आती है, रेतीली मिठी, रेगिसानी चेतर विभाजित किया जाता है, एक प्रकृति के आधार पर, और दूसरा रंग के आधार पर, चलिए नेक कोशन देखी, राजिस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में किस प्रकार की मिठी पाई जाती है, तो किस प्रकार की मिठी पाई जाती है, जलोड मिठी, ठीक है, जलोड मिठी, पश्चिम राजिस्थान में रेतीली मिठी पाई जाती है, और नहरी छेतरों में छारी म इस बात का भी आपको याद रखना है जायस्थान की उत्री पूर्वी जो मैदान है उसमें तो जलोर मिट्टी पाई जाएगी है न और पश्चिमी राइस्थान का जो रेतिली भाग है वहाँ पर कैसी मिट्टी है रेतिली मिट्टी पाई जाती है जो नहरी छेत्र हैं जब मैप हमने पिछले चैप्टर में देखा था तो हमने हाड़ोती शेत्र को भी देखा था तो हाड़ोती शेत्र में कहां पर कैसी प्रकार के मिट्टी पाई जाएगी काली मिट्टी अरावली पिर्देश के में जो पास ही इस्टेत है उसमें लाल लोमी और लाल काली प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं देखिए बहुत important question है जैनक से लें यानि जिनसे मिट्टी का निर्मान हो रहा है जिनसे टूट कर मिट्टी बन रही है वो जैनक से लें दूसा जलवायू जलवायू भी आपको पता है कितना प्रभावित करते हैं उच्चा वच यानि कोई स्थान उंचा है या नीचा है जैविक करेयाएं वहां पर किस प्रकार की दिक गंत उपया जाते हैं उनके उपर भी बहुत सारी चीज़ है और कितना समय से वो ऐसी स्थिती में हैं, तो समय, जैविक्रिया, उच्चावा, जलवाई और जनक सहलें, सब भी ऐसे कारक हैं, जो मिट्टी निर्मान को प्रुभावित करते हैं, नेक कोश्चन देखें, क्रिसी किसे कहा जाता है, तो देखें, परिभासिक है, मिट्टी में फसल उगाने की कला क्या कहलाती है, क्रिसी कहलाती है, नेक कोश्चन देखें, जिस भूमी पर फसल उगाई जाती है, क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है, बचों, वो क्रिसी भूमी कहलाती है क्रसी भूमी कहलाती है तो देखे ऐसी गतिविदियां जनका सम्मन्द प्राकरतिक संसाधनों की उत्पादन एवं उप्योग से हो कैसी गतिविदियां जिनका सम्मंद प्राकर्तिक और संसाधनों की उत्पादन एवं उप्योग से हो वो प्राथमिक क्रिया कलाप कहलाते हैं और इसलिए क्रसी क्या है एक प्राथमिक क्रिया कलाप है क्रसी को सामन तहां कितने भागों में विभक्त किया जाता है निर्वा और वानेजिक क्रसी देखें जो क्रसी होती है उसमें केवल क्रसी में केवल फसल उगाना ही नहीं होता है क्या है, पसुपालन जो वेफसायँ हो भी कृसी के अंदर संबित होता है तो याद रखें, किरसी में क्यवल फसल उगाना नहीं होता है, पसुपालन भी इसी के अंदर गत आता है और अभी हमने देखा कितने भागोते हैं? मुखेते हैं दो प्रकार भागों में बाटा जाता एक निर्वा क्रिसी होती है और एक वाणी जे क्रिशी होती है निर्वाह करसी किसे कहा जाता है? देखें ये कोशन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, उसका आंशर जानते हैं, करसी जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरन पोशन हितो करे, करसी जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरन पोशन हितो करे, करसी जो है, वो केवल अपने भरन पोशन के लिए अगर कोई क्रिसी करता है तो वो क्या कहलाती है निर्वाह क्रिसी कहलाती है निर्वाहक्रसी को सामने तहा कितने प्रकार में विभक्त किया जाता है तो इसको दो प्रकार में विभक्त किया जाता है आदिम निर्वाहक्रसी और गहन निर्वाहक्रसी एक तो आदिम निर्वाहक्रसी होती है और दूसरी कौन सी होती है गहन निर्वाहक्रसी होती है ठीक ह चलिए, नेक कोशन देखिए, राज इस्थानतरित क्रिसी मुक्यते किनके द्वारा की जाती है, कौन करता है, इस्थानतरित क्रिसी को तो कौन करता है, यह मुक्यते आदिम जन जाती हो द्वारा, जो आदिम जन जाती है, उनके द्वारा जंगलों को काट कर बनाए खेतों मे की जाती है यह क्या होता है जो आदम जिन जाती हैं वह जंगलों का कुछ सा जो खराब महसूस होता है Unko लगता है कि आवाँ खेळ बनाते हैं उनको काटकर और और वो क्या करते हैं? कटे जंगलों को जला कर मिट्टी उपजाओ बनाई जाती है और ऐसे खेतों में 2-3 साल तक खेती की जाती है और इसके बाद उसकी जैसी अरवड़ता कम हों दो, उपजाओ पन कम होने लगता है। उपजाओ कम होती दिखाई देती हैं तो उपनी जगे बदल देते हैं और इसी वज़े से इसको इस्थानतरित किसी कहा जाता है ठीक है तो ये मुक्ते आदिम जद जाती हो दोरा जंगलों को काट कर बनाए खेतों में की जाती है चलिए नेक कुशन देखिए दक्षिन राइस्थान में इस्थानतरित किसी को क्या कहा जाता है दक्षिन राइस्थान में इस्थानतरित किसी को क्या कहा जाता है देखिए कुशन आभी जुका है तो इसको थोड़ा सा याद रखेगा बालरा कहा जाता है दक्षिन राइस्थान में इस्थानतरित किसी को बालरा कहा जाता है और यही उत्तर पूरो भारत में जूम कहलाती है उत्तर पूरो भारत में जो इस्थांतरित करसी है उसको क्या कहा जाता है जूम कहा जाता है चलिए, नेक कोशन देखे गहन निर्वाह करसी में वर्स में सामान्य तह कितनी फसले की जाती है गहन निर्वाह करसी में वर्स में सामान्य तह कितनी फसलें की जाती हैं, तो दो से तीन फसलें गहन निर्वाह करसी में वर्स में की जाती हैं, वर्स में गहन निर्वाह करसी के अंदर दो से तीन फसलें उगाई जाती हैं. नेक क्कुशन देखिए चोटे भूखंडों में साधारन ओजारों द्वारा अधिक परिश्रम से किस परकार की क्रिसिक की जाती है। चोटे भूखंडों में साधार्ण और जारों द्वारा अधिक परिश्रम से किस प्रकार की क्रिसी की जाती है। तो देखे इसके करने के तरीकी से पता चलता है कि ये कौन सी क्रिसी है ये गहन निर्वाह क्रिसी है और ये कहां की जाती है सगन जन्जंक्या वाले मानसूनी प वहां करसी है, तो सघन जन्चन के आवाले मानसुनी प्रेदेशों में की जाती है, नैक क्युशन देखी, चलवासी पसु चारन करसी किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है, पसु चारक पस्वों के साथ चारेवे जल हेतू, इस्थान परिवर्थन करते हुए जो किर्सी करते हैं, यानि पसु चारक क्या होते हैं, पसु का अभी चारा यहां मिल रहा है, तो यहां पर किर्सी करने लगे और वहीं पर अपने पसु की देखपाल करते हैं, और जब उन्हें लगता है कि मौसम विप् तो इस्थान जो परिवर्ण करते हो, जो करते हो, क्या कह लाती है? चलवासी पसु चारण खिर्सी करे लाती है. चलए, नहीं क्योशन देखिए. चलवासी क्रिसी में कहां की जाती है तो कहां की जाती है मध्धे एश्या और भारत के कुछ भाग जैसे जम्मू कस्मीर हो गया और पश्चिमी राइस्थान में सुस्क वे अर्द सुस्क प्रदेशों में की जाती है मध्धे एशिया और भारत के कुछ भाग जैसे जम्मू कस्मीर और अश्चिमी राइस्थान में सुस्क वे अर्दसुस्क खर्दिसों में ये की जाती है एसी कुछ जिसका उद्देश फसल एवं पसु उत्पादों को बेचना बड़े खेतों में नवीन तक्निकों और मसीनों के साथ की जाए किस प्रकार की कुछ गहलाती है जिसका उद्देश फसल एवं पसु उत्पादों को बेचना बड़े खेतों में नवीन तक्निकों और मसीनों के साथ की जाए किस प्रकार की कुछ गहलाती है देखे जब नवीन तक्निकों का उप्योग और मसीनों का उप्योग हो रहाए था वो कौन सी क्रिसी है निश्य तुरूप से आप से समझ जाएगे का, कि वो वाणेजे करसी ही हो सकती है, वाणेजे करसी में ही नवीन तखनीकों और मसीनों का उपयोग किया जाता है, अन्य था, वहाँ पर अन्य जो करसी है उनमें बहुत मेहनत के साथ तोर्श्रम करना पड़ता है, और सामाने ज भागों में वर्गी क्रत किया जाता है वानिजिक क्रिशी को सामने तहा कितने भागों में वर्गी क्रत किया जाता है तो देखें तीन भागों में वर्गी क्रत किया जाता है वानिजिक फसल उत्पादन जिसमें केवल वानिजिक फसल ही उत्पादन की जाए दूसरा है मिश् देखिए ऐसी किर्षी जिस पर उद्ध्योग धंदे निर्वर हों क्या कहलाती है तो क्या कहलाती है वार्णिजिक फसल उत्पादन किर्षी कहलाती है जैसे कपास हो गया गन्ना हो गया तिलन हो गया दंबाकू हो गया यह सारी कैसी है वार्णिजिक फसल उत्पादन किर्षी मिश्रित कुछी भूमी का उपयोग किस हेतु किया जाता है? मिश्रित क्रिसी भूमी का उपयोग किस हेदू किया जाता है तो देखें मिश्रित सब्दे से ही समझ में आ रहा है कि मिश्रित क्रिसी का मतलब क्या है यहां फसल भी उगाई जा रही है और पसू से समद्दित कारे भी किया जा रहा है तो अनाज एवं चारे की जो फसले हैं उगाने और पसु चारन हे दू पसु पालन हे दू अगर कोई किरसी भूमी का उप्योग किया जाता है तो वो क्या है मिश्चित किरसी भूमी कहलाती है या फिर मिश्चित किरसी भूमी पर क्या कारे किया जाता है अनाज एवं चारे की पसने उगाने और पसुपालन का कारे किया जाता है चलिए नेक कोशन देखिए बागाती किरसी किसे कहा जाता है बागाती किरसी किसे कहा जाता है देखिए ये किरसी अधिक पूंजी और श्रम द्वारा बड़े बड़े उध्यानों में एक ही प्रकार की फसल की जाती है इसम प्रिकार की कृस्य के उधार्ण हैं बागाती किश्य के उधार्ण अगर पूँचे जाय तो चाय कॉफी रबट सबसे अच्छे उधार्ण कहे जा सकते हैं चले next question देखिए सूती वस्त्र उध्योगों के लिए किस की फसल अवश्यक है सूती वस्तर उद्योगों के लिए किसकी फसल आवशक है तो देखे सूती वस्तर उद्योगों के लिए हम सभी जानते हैं कौन सी आवशक है कपास की फसल कपास की फसल अगर नहीं हो तो सूती वस्तर उद्योग चलेंगे ही नहीं तो इसलिए कपास सी सूती वस्तु धोगों के लिए कपास के फसल आवशक होती है सक्कर उध्योग है तो किस फसल की आवशकता है तो हम सभी जानते हैं गन्य की फसल सक्कर उध्योग के लिए आवशक है यूँकि गन्यों के रश से ही सक्कर का निर्मान किया जाता है जेहूं, चावल, बाजरा और मक्ता किस प्रकार की फसले हैं। तो देखिए ये सब ही क्या हैं? खाने के काम आती हैं। तो इसका मतलब ये खाध्यान फसले हैं। ठीक है? नेक कोशन देखिए। चना अरहर उरद मूंगादी किस प्रकार की फसले हैं? तो ये किस प्रकार की ये दलहनी फसले हैं। इनको क्या का जाता है? दलहनी फसल का जाता है। चना अरहर उरद मूंगादी जो प्रकार की फसले होती हैं। उनको क्या का जाता है? दलहनी फसले का जाता है। चलिए नेक कोशन देखिए। सरसों मूंगफली सोयावईन आदी किस प्रकार की फसले तो ये तिलहनी फसले हैं, कौन सी फसले हैं? इनको तिलहनी फसले कहा जाता है, और इसी तरह कहवा और चाय क्या है? ये पे फसले हैं, कहवा और चाय पे फसले हैं, और तिलहनी फसले कौन सी है? सरसो, मुंग भली, सोयबीन, है न? रितू के आधार पर कितनी प्रकार की फसले की जाती है मिलब रितू के आधार पर जो फसले हैं वो कितनी प्रिकार से वर्गी करत की जा सकती है तो कितनी प्रिकार से की जा सकती है वो है तीन प्रिकार खरीब की फसल रभी की फसल और जायत की फसल देखिए हम इसको बहुत छोटी क्लासे से पढ़ते आते हैं खरीब की रभी की फसल और जायद की फसल, खरीब की फसल कब की जाती है, वड़सा रितू में की जाती है, रभी की फसल सीत रितू में की जाती है, और जायद की फसल ग्रिस्म रितू में की जाती है, चली, नेक कोशन देखिए, बाजरा, मक्का, चाउल, किस प्रकार की रितू फसले है बाजरा, मक्का, चावल किस प्रकार की रितू फसले हैं? किस प्रकार की हैं? ये खरीब की फसले हैं ये कौन जी फसले हैं? खरीब की फसले हैं ये नेक कुशन देखें गेहू, जो, चना, सरसों किस प्रकार की रितू फसले हैं? तो किस प्रकार की हैं? ये रवी की फसले हैं. वो किस की थी? वो खरीब की थी. और ये किस की है? रवी की फसले. ने कोशन देखिए. फल, सबजी, रजगा, बरसीम किस प्रकार की फसल है? देखिए बरसीम क्या है? बरसीम के उपर एक बार कोशन भी आ चुका है. बरसीम क्या पि फसले हैं। सब्सक्राइच है। इसकी फसल है। जायत की फसलए। Best देखिए। इस विच्छे दो दस्कों में खादान फसलों के इस्थान पर किन फसलों का प्रतिशत बढ़ा है। हमारे यहाँ पर क्या हुआ है खाद्दान फसले जैसे गेहूं जो बाजरा जो खादने के काम आती है उन फसलों के स्थान पर किसी अन्य फसलों का प्रतिसद बढ़ रहा है और खाद्दान फसलों का कम हो रहा है तो किस टैप की फसलों का प्रतिसद बढ़ा है तो वह है तिल कोशन देखिए गैहूं के लिए अनुकूलतम वातावर्ण कैसा होना चाहिए गैहूं के लिए अनुकूलतम वातावर्ण कैसा होना चाहिए तो देखिए जिस वातावर्ण में उपती है सीत्रितु फसल है एक तो तो ये निशित रूप से सीत्रितु में ही हुगा जाती है बुवाई के लिए और जब इसकी कटाई की जाती है उसको तेज धूप रहे तो इसके लिए अच्छा होता है और इसके लिए मिटी कैसे चाहिए इसके लिए जलोड मिटी चाहिए कौनसी जलोड मिटी या LVL इसलिए यूज की जाती है नेक कोशन देखिए राजिस्थान राजे की मुख्य खाद्यान फसल कौन सी है यानि राजिस्थान में मुख्य खाद्यान फसल का यूज होता है खाने के लिए वो है गेहूं की फसल हमारे राजिस्थान में गेहु का सबसे ज़्यादा खाद्यान फसल के तौर पर इस्तिमाल किया जाता है नेक कोशन देखिए भारत में सरवादिक गेहु उत्पादन कहां किया जाता है देखिए यहां बात थो रहे है भारत की तो भारत में सरवादिक गेहु उत्पादन कहां किया जाता है? तो वो किया जाता है उत्तर प्रदेश में. उत्तर प्रदेश में गेहु सरवादिक पैदावार होती है भारत में. ठीक है? नेक क्वेशन देखिए. गेहु वचावल की उत्पादन में भारत का विश्व में पहला इस्थान चीन का है पहला इस्थान किसका है चीन का गेहूं के अंदर भी गेहूं में भी चीन पिर्थम सेणी में है पहला सबसे ज़्यादा उतपादन चीन के अंदर होता है और दूसरा भारत के अंदर होता है और यही स्थिती चावल के अंदर भी है चावल के उतपा राइस्थान के किन जिलों में सामान्य तहर की जाती है? किन जिलों में की जाती है? स्रीगंगानगर, हन्मानगर, कोटा, बूंदी, सवाई मादोपुर, करॉली, चित्तोडगर, उदैपुर, भीलवाड़ा, टॉंक, पाली, अजमे, डूंगरपुर और मासवाड़ा जिलों में गेहूं की फसल की जाती है गेहूं की फसल राइस्थान में स्रीगंगानगर, हन्मानगर, कोटा, बूंदी, सवाई मादोपुर, करॉली, चित्तोडगर, उदैपुर, भीलवाड़ा, टॉंक, पाली, अजमे, डूंगरपुर, मासवाड़ा में की जाती है नेक कोशन देखिए बाजरा के लिए अनुकूलतम बातावर्ण कैसा होना चाहिए सुस्क जलवाईओ की फसल है ये और रेटी लिमिट्टे इसके लिए काफी अच्छी होती है कम बरसा इसके लिए चाहिए और उच्च तापमान चाहिए जैसा कि हमारे रिगिस्तानी छेत्रों में कि आसपास की जो छेत्र होते हैं वहाँ पर ऐसा तापमान मिलता है ऐसी ही मिटी मिलती है और ऐसी ही सुस्क जलवायू मिलती है और चीका युक्त जलोड मिटी चाहिए क्या क्या चाहिए? सुस्क जलवायू, रेतिले मिट्टी, कम वर्षा और उच्छ तापमान और चीका युक्त जलोड मिट्टी बाजरा के लिए अनुकूलतम बतवन प्यादा करती है चले, नेक कोशन देखे राजिस्थान भारत में बाजरा उत्पादन में किस इस्थान पर आता है? नेक कोशन देखे राजिस्थान के सरवादिक छेतरफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? राजिस्थान के सरवादिक छेतरफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? ये कोशन आया भी है, तो इसको याद रखेगा, ये फसल है बाजरा राजिस्थान के अंदर सरवादी खेतफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है बाजरा है जबकि राजिस्थान की मुख्य खाद्यान फसल गें हुँ है इस बात का विशेज ध्यान रखेगा चलिए नेक कोशन देखिए राजिस्थान में किन जिलों में मुख्य तह बाजरा की खेती की जाती है पश्मी राजिस्थान में पूरे में की जाती है जैपूर, दौसा, भरतपूर, करौली और सवाई मादुपूर में भी बाजरा की खेती की जाती है नेक्स देखिए चावल की खेती के लिए किस प्रकार की अनुकूलता है आवश्चक है तो देखिए उपोष्ण में उश्ण कटिविंदिय प्रदेशों में होती है और उच्छतापमान इसके लिए चाहिए और अधिक आद्रता यानि वर्सा और आद्रता इसको ज़्यादा चाहिए तो ये अधिक वर्सा वाले छित्रों में ही होती है और चीका युक्त जलोडवे काली मिट्टी में इसकी प्रदाइस अच्छी होती है चलिए नेक कुशन देखिए राजिस्थान में चावल की खेती सामान्य तह किन जिलों में की जाती है तो देखिए हर्मानगर, स्रीगंगानगर, मासवाड़ा, डूंगरपूर, कोटा, भूंदी, जहलावाड, बारा, उदैपूर और चित्तोर गड़ादी जिलों में इसकी खेती की जाती है सावने तोर पे चलिए नेक कुशन देखिए मक्का की फसल के लिए आवश्यक जलवायू कैसी होती है मक्का क की फसल के लिए आवश्यक जलवायू कैसी होती है तो देखिए अधिक तापमान इस फसल के लिए चाहिए और इसके लिए उपजाओ लाल काली मिट्टी होना अच्छा होता है तो मक्का की फसल ऐसे इस्तानों पर की जाती है जहां तापमान अधिक रहता हो और उपजाओ लाल काली मिठी वहाँ पाई जाती हो, तो चलिए, नए कोशन देखी, मक्का की फसल रायचान के किन जिलों में होती है, मक्का की फसल रायचान के किन जिलों में खेती की जाती है, तो वो हैं चित्तोडगर, उदैपुर, भीलवाडा, बांसवाडा और ढूंगरपुर, चित् मेवाड का प्रमुक भोजन क्या होता है तो प्रवाधिक जो ुप्रिय 살ệc कि जाती ए तो 김तिंतरी Напрfalls और इनमें तो मुख्यते रूप से की जाती है, लेकिन अन्य जैसे अलवर हुए भरतपूर, जयपूर, दौसान, टौंग, करोली, सवाई, मादोपूर, उदयपूर, बांसवाडा, कोटा और जहलावाड में भी चना की खेती की जाती है, चलिए, जैक कोशन देखिए, चना क ये अत्रिक किन दलहन फसलों का उप्योग किया जाता है, तो उसमें मुख्यते जो आती हैं, वो हैं मुग, मौट, उरद, और अरहरादी, इन फसलों का यहाँ पर खेती की जाती है, जैक काफी मात्रा में होता है, जैना कि अत्रिक कौम से आपकी दलहन फसले हैं, मुग, और अरहरादी, चलिए, नेक कुशन देखिए, सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है, ये कुशन बहुत इंपोर्टेंट है बचों, सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है, सरसों प्रदेश राजिस्थान को कहा जाता है, राजिस्थान को सरसों का प्रदेश कहा जाता है, और क्य सर्सों का प्रदेश कहा जाता है, या सर्सों प्रदेश कहा जाता है, ने कुशन देखी, किस जिले में राष्ट्रिय सर्सों अनुसंधान केंदर इस्थित है, किस जिले में है, भरतपूर के सेवर में, भरतपूर के सेवर में ये इस्थित है, राष्ट्रिय सर्सों राजिस्थान के प्रमुक सरसुमत पादक कौन से हैं तो कौन से हैं भरतपुर, अलवर, धौलपुर, सवाई माधुपुर और करोली उत्तर में श्री गंगानगर, हनमानगर और विकानेट। नेक कोशन देखिए, मुंगफली की खेती राजिस्थान राज्य की कितनी किरसी भूमी में की जाती है, तो तीन लाख हैक्टेर भूमी लगबग इस छेतर में क्या की जाती है, खरीब की फसल है यह और मुंगफली की खेती लगबग तीन लाख हैक्टेर छेतर में की जाती है राजिस्थान राज्ये के लगबग तीन लाख हेक्टेर भूमी में खरीब की फसल मुंगफली की जाती है स्रीगंगा नगर्ण में और भीका नेड़ में भी कुछ वर्णों से मुंगफली की जो पैदाई है वो होने लगा है कपास की फसल को प्रमुक ओद्योगिक फसल कहा जाता है कपास का मुख्यता उत्वादन राईस्थान में कहा होता है? कपास का मुख्यता उत्पादन राईस्थान में कहा होता है तो कहा होता है श्री गंगा नगर हनमानगर मेवार वे हाड़ोती प्रदेश में कहा होता है कपास का मुख्यता उत्पादन श्री गंगा नगर हनमानगर मेवार वे हाड़ोती प्रदेश में आपने अभी तक जितनी भी कृषी देखी होंगी तो आपने इस चीज को नौट किया होगा कि श्री गंगा नगर और हन्मानगर्ड लगभग-लगभग सभी में हैं तो इस चीज को याद रखेगा तो श्री गंगा नगर हन्मानगर्ड मेवार वे हाड़ोती प्रदेश में पास का मुक्यता उत्पादन किया जाता है नेक कोशन देखिए राजिस्थान में आधुनिक कृष्षी फ़ॉर्म के सिस्थान पर इस्थित है यह अभी तक आया नहीं है लेकिन यह निश्यतुरूप से बहुत इंपॉर्टन कोशन है और यह कभी भी आ सकता है तो उसको य इस्थापित किया गया है और इसका सचायव गेरा का जो कार्य है वो इंद्रा गांदी नहर से किया जाता है तो ये था आपका आफ्री question इस chapter का तो इसे के साथ होता है आपका इस chapter समाम class 8 का chapter number 5 जिसका नाम है खनीज संशाधन और खनीज इवम उर्दा संशाधन question number 1 है आइसक किसे कहा जाता है खनीज और अन्य अव्यव्यों के मिशन को आइसक कहा जाता है या फिर दूसरी भासा में या फिर सामाने भासा में कहा जाए तो जब हम किसी particular किसी element को खोशते हैं तो वो impure form में जो natural form में जब मिलता है तो निश्यत रूप से उसमें बहुत सार रहा सुधियां होती है तो उसके अलावा जो चीजें उसके साथ मिलती है तो वो ऐसा समलित रूप जो दिखाई हमें देता है जिसमें खनीज और अन्य अव्यव्यों होती है उनको क्या कहा जाता है आइस कहा जाता है नेक कोशन देखिए, खनीजों को मुक्य तहा कितने प्रकार से विभाजित किया जाता है, खनीजों को मुक्य तहा कितने प्रकार से विभाजित किया गया है, तो देखिए, खनीज जो हैं, वो धात्विक, अधात्विक और उर्जा खनीजों में विभक्त किया गया है, दात् धात्विक खनीज और उर्जा खनीज तो मुख्य तक कितने भागों में हैं? तीन भागों में हैं धात्विक खनीज, अधात्विक खनीज और उर्जा खनीज इस प्रकार ये तीन भागों में विभक्त किया गया है धात्विक खनीज किसे कहते हैं? धात्विक खनीज किसे कहते हैं? धात्विक खनीज को. इसका मतलब क्या होता है? ऐसे खनीज जिसमें धात्विक खनीज कहलाते हैं. हेमेटाइट, मेगनेटाइट, लीमोनाइट और सीडेराइट ये किस प्रकार के आयस्क हैं? किस तत्व से संबंदित है? इसमें से कौन सा एलेमेट निकाला जाता है? तो वो है ऐलुमेनियम, ऐलुमेनियम को निश्कर्ठन यानि निकाला जाता है किसे बाकसाइट हैस से. नेक कोशन देखिए, चूना पत्थर, घिया पत्थर, बलुआ पत्थर, और रौक फॉस्वेट किस प्रकार के खनीज हैं? चूना पत्थर, घिया पत्थर, बलुआ पत्थर, और रौक फॉस्वेट किस प्रकार के खनीज हैं? तो ये हैं आपके अधात्विक खनीज. ये सभी क्या हैं? ये सभी आपके अधात्विक खनीज के उधारण हैं. नेक कोशन देखिए, अब्र कुछे खनीज हैं यह अधात्विक खनीज हैं कौन्चे यह किस प्रकार के खनीज हैं अधात्विक खनीज हैं अधात्विक खनीज क्या होता है जिसमें अधात्विक पाई जाती हैं जिसमें धात्विक नहीं पाई जाती हैं ऐसे खनीज क्या कहलाते हैं अधात्विक खनीज ह सबी अधिवी खनीजों के उधारण है नेक कोरें कोईला पेट्रॉलियम प्राकरतिक गैस यूरेनियम और थोरियम किस प्रlyum के उधारण है यह उधारण है आपके ūुर्जा खनीजों के उधारण है क्योंकि इनसे हमें उर्जा प्राप्त होती है किसी ना किसी प्रकार चे यूरेनियम और थोरियम कैसे हैं यूरेनियम थोरियम दोनों ही दोनों रैडियो एक्टिव मैटेरियल हैं यानि रैडियो एक्टिव पदार्थ हैं रैडियो सक्री पदार्थ हैं यह ठीक है यूरेनिय और थोरियम, और ये सभी क्या है, कोईला पेर्टोलम प्राकरतिगस और offshore ये सभी खनीज है, उर्जा खनीज कहलाते हैं चलिए नए कोश्चन देखिए, खनीज निश्टर्शन विधियों को सामने तहा प्रिकार में वर्गीकृत किया जाता है निश्कर्षन विधियों को सामने तहा कितने प्रकार में वर्गेकरत किया जाता है निश्कर्षन का मतलब क्या है निकालना खनीजों को निकालनी की जो विधी है उसको कितने प्रकार में विवक्त किया गया है तो उसको मुख्यत है, तीन विवागों में विवक्त किया है, खनन, प्रवेधन और आखनन, खनन क्या है, खनन को भी दो भागों में, एक विवरत खनन और एक कूप की खनन, और प्रवेधन और आखनन, इस तरीके से खनन, प्रवेधन और आखनन, इस तीन प्रिकास से इसमे विभक्त किया गया है, इनमें अंतर क्या है, चलिए आगे देखते हैं, आगे के questions में, next question देखी, जब खनीच निस्करशन उपरी सतह को हटा कर किया जाता है, ऐसा खनन किस प्रकार का खनन कहलाता है, यानि धरातल का थोड़ा सा हिस्सा खोदा और हमने अपने खनीच को निका लिया, तो ऐसा जो खनीच निस्करशन होता है, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है, वीवरत खनन कहा जाता है, जब हम धरातल की उपरी सतह को हटा लेते हैं, थोड़ा सा खोद लेते हैं, और फिर जो खनीच निकालते हैं, वो क्या कहलाता है, वीवरत खनन कहलाता ह नेक कोशन देखिए, धरातल पर गहराई में पाय जाने वाले खनीजों के लिए किस प्रकार की खनन प्रक्रिया अपनाई जाती है, जब उपरी परत को थोड़ा सा खोदने पर कोई खनीज ना मिलता है, तो हम उसको क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा खोदते हैं, एक बड़ कोप की खनन, आपको पता है कूप यानि क्या होता है, कूप यानि कुवा होता है, तो कूप की खनन, जिसमें हम धरातल में गहराई में पाये जाने वाले खनीजों के लिए को अपनाते हैं, जिस चीज के लिए, वो क्या कहलाता है, कूप की खनन कहलाता है, कूप की खनन, न किस प्रकार का खनन किया जाता है धरातल में इत्यंत गहराई में पाई जाने वाले खनिज जैसे Vivian, petroleum फ्राकर्तिक ग्यस आद्धी के निष्कर्शन के लिए किस प्रकार का खनन किया जाता है तो देखिए क्या होता है तो बहुत जादा घहराई पर अगर कोई चीज पाई जाए तो उसके लिए आप थोड़ी सी खान खोधना या फिर कुआ खोधना वो संभव नहीं हो पाता है उससे खनीज निकालना तो उसके लिए क्या किया जाता है उसके लिए drilling की जाता है क्या किया जाता है drilling तो प्राकर्ति गर्स और प्रेट्रोलियम के लिए अक्सर क्या किया जाता है drilling की जाती है और इनको क्या बोलते है इस क्रिया को प्रवेधन बोलते है प्रवेधन या इस प्रिक्रिया को क्या कहा जाता है इस खनन की प्रिक्रिया को प्रवेधन कहा जाता है एसे खनी जो धरातली सतय पर ही मिल जाते हैं जैसे कि मिटी इनकी निसकर्शन के लिए किस प्रकार की निसकर्शन विदिका उप्योग किया जाता है यानि इनका उप्योग करने के लिए हम इसको निकालते हैं तो किस प्रकार की विदिका उप्योग किया जाता है क्या के तो किसे कह जाता है राजस्थान को, राजस्थान को खनीजों का अजायव घर कहा जाता है नएक कोशन देखिए भारत में सरवाधिक खनीज भंडार किस राज्ये में हैं? भारत में सरवाधिक खनीज भंडार या कहा जाए भारत में सरवाधिक खनीज भंडार कहा पाए जाते हैं? तो कहां पाय जाते हैं? जार्खंड में पाय जाते हैं भारत में जो सरवादिक खनीज मंडार हैं वो जार्खंड राज्जे में पाय जाते हैं न अंदर वॉलेश्टो नाइट और जस्पर पूरी तरह वहीं पाया जाता और भारत में कहीं नहीं पाया जाता है। किया गया था। भारत का कितना पृतिसत जस्था राजस्थान में मिलता है। और इसको और जो अगर देखते हैं तो एक सारनी देखते हैं राजस्थान की। तो राजस्थान आपको पता है वॉलेश्टो नाइट और जस्पर तो कुई तरह राजस्थान में ही पाय जाते हैं। जस्था आपने देखा अभी 99% फुलोराइड, जिप्सम और मार्भल भी यहाँ पर 90% से उपर पाय जाते हैं। एसबस्थेस, घिया पतार, सीसा, रॉक्स, फास्वेट यह भी यहाँ के मुख्य पाय जाने वाले खनीज हैं राजस्थान के अंदर। चलिए, यह राजस्थान से संबंदित सार्णी हैं, इस बात का याद रखेगा। नेक कोशन देखिए, राजस्थान में धात्विक खनीज कहां पाय जाते हैं, यानि किन जिलों में पाय जाते हैं, तो देखिए इसके लिए डारेक्टली एक सार्णी देख लेते हैं, शीसा जस्था कहां पाय जाता है, भीलवाडा, उदैपूर और राश्समंद में, ताम नागौर और सिरोही में, और चांदी, भीलवाडा, उदैपूर और राश्समंद में पाय जाते हैं, यह कहां कहां पाय जाते हैं, वह भी आपने देखा, चलिए, नेक कोशन देखिए, राजिस्थान में अधात्विक खनीज किन जिलों में पाय जाते हैं, तो देखिए, उनकी डिटेल्स यहां पर दी गई है, जो वुक के अंदर अविलिबल थी, चूना पत्था, जिताओडगर्स, रोही, नागोर, कोटा, बूंदी और जैसल बेर में, अभरक जो है, भीलवाडा, अजमेर, उदैपूर और जैपूर में पाये जाता है, जिप्सम है, बिकानेड, जैसल में, नागोर, बाडवेर में है, घिया पत्थर आपका, उदैपूर, भीलवाडा, दूंगरपूर और दौसा में पाये जाता है, वालेश्टो नाइट, इसके बार में बहुत पूंचा जाता है, और ज्यादा रिपीट तो नहीं हुआ है, लेकिन एक बारी कोशन आ चुका है, तो यह इंपॉर्टन्ट, ओ सकता है, सिरोही, अजमेर, उदैपूर और पाली में वालेश्टो नाइट पाये जाता है, यह important इसलिए है क्योंकि राजिस्थान में ही होता है वालेस्टो नाइट, इसी तरह है, लेकनाइट, जिसको, यह केस का वो है, कोईले का, हमारे राजिस्थान में, जो सबसे उत्तम प्रकार का, कोईले का घनीज पाये जाता है, वो लेकनाइट फ़र्म में पाये जाता है, और लिगनाइट कहां मिलता है बीकानेर, बाडमेर और नागोर में ये भी काफी important point है संगमरमर, राजसमंद, नागोर, उदैपूर, जैपूर और बांसवाड़ा आपको पता है नागोर से ताजमेहल कानों से क्या बना था ताजमेहल करने बना हुआ था ग्रे नाइट कहां मिलता है जालो और जैसल मेर, पाली और सिरोही में और बलवा पत्त, जोदपूर, बूंदी, भीलवाड़ा, धौलपूर, कोठा और चित तोड़गर में उर्जा संसाधनों का वर्गी करन किस आधार पर किया जाता है तो नवीनी करन की आधार पर और परमपराओं की आधार पर, यानि किसी चीज का, किसी उर्जा संसाधन का नवीनी करन हो सकता है या नहीं हो सकता है, इस आधार पर किया जो सकता है, दूसरा किस पे परमपरा क के आधार पर यानि वो परंपरा अगर स्रौत है या नहीं है यानि पैले पैले से हैं उसका यूज किया जा रहा है या उसका किया जाने लगा है इनका उर्जा किया जाता है, नवीनी कर्ण के आधार पर उर्जा संचादनों को कितने भागों में वर्गी क्रत किया जाता है, देखें नवीनी कर्ण के आधार पर उर्जा संचादनों को कितने भागों में वर्गी क्रत किया जाएगा, दो भागों में, एक वो जिनका नवीनी कर्ण हो सकत तो जिनका नवीनी कर्ण वो 90 करणी है पर जिनका नहीं हो सकता वो ए 90 करणी है होते ही नेक कुशन देखिए नवीनी कर्ण आधार पर जल विद्धुत, सौर उर्जा, पवन उर्जा, बायो गैस, बायो मास्ट और ज्वारिय उर्जा को किस प्रकार के उर्जा संसाधन माना तो देखिए सौर उर्जा को ही ले ले दें आज सौर उर्जा चितनी सौर्जा की जितनी रोस्नी आ रहे आप यूज करीए कल की और उतनी मतलब क्या हुआ वो वो नवीनी कर्ण है या вес नवीनी करण के आधार पर कोईला, खनीश तेल, प्राकर्तिक गैस, यूरेनियम और थोरियम को किस प्रकार के उर्जा संसाधन माना जाता है? नवीनी करण के आधार पर कोईला, खनीश तेल, प्राकर्तिक गैस, यूरेनियम और थोरियम को किस प्रकार के उर्जा संसाधन माना जाता है? तो देखिए, कोईला है, हमारे पास एक लिमिटेड स्रॉथ है, अगर वो खतम हो गया, तो फिर उसका कोई नवीनी करण संबब नहीं है, तो यह ऐसे स्रॉथ क्या है? एन अव्यकर्णिय उर्जा संचाधन है, यह कैसे हैं? एन अव्यकर्णिय उर्जा संचाधन जिनका नवीनी करण नहीं किया जा सकता, जिनको और पैदा नहीं किया जा सकता, वो कैसे हैं? अन अव्यकर्णिय उर्जा संचाधन स्रॉथ हैं, चली, next देखिए, परंपरा के परमपरा के आधार पर उर्जा संचाधनों को कितने भागों में वरगीकरत किया जाता है। जिनका उप्योग प्राचीन समय से हो रहा हो, किस प्रकार के उर्जा संसाधन कहलाते हैं? तो जिनका पहले से उप्योग हो रहा है, वो कैसे कहलाते हैं? परमपरागत उर्जा संसाधन और जिनका नहीं हो रहा है, जो अभी हाल में स्टार्ट किये गए हैं, जिनका उर्जा सं संचाधन कौन से हैं? तो हम सभी जानते हैं कोईलाग, खनीज, चेल, प्राकरतिक गैस, जलविद्ध होती, ये सभी क्या हैopping परमपरागत URŽा सौोत हैं, जिनको हम बहुत समय से यूज कर uważ कर हैं कियसे हैं? यह कैसे हैं? यह परमपरागत URŽा संचाधन हैं जिनको हम बहु कोईले को जो हम निकालते हैं तो किस किस तरीके से उसका कच्चे माल की रूपने वो निकलता है, तो सबसे किसमे निकलता है, एंतरासाइट, बिटोमिनेस, लिगनाइट और पीट, इसमें जो ये चार ताइप की किसमें कोईला खनीज की निकलती हैं, एक एंतरासाइट होता है, बिटोमिनेस होता है, किसमें से निकलता है तो किसमें से निकलता है उस एंत्रासाइट में से निकलता है कि उसमें 80% कार्बन होता है और सबसे कम दुआ देता है तो ऐसा जो मैट्रियल होता है जिसमें सबसे ज्यादा अविलेबल होगा कोईला जलने के लिए जो किसमें हैं एंत्रासाइट में उसम 80% कारवन और सबसे कम धुआ होता है इस वज़े से सबसे उत्तम प्रिकार का कौन सा होगा एंथरासाइट होगा नेक कोईशन देखिए राजिस्थान में सर्वशेष्ठ किस्म किस कोईले खनीजरस की पाय जाती है हमने जो चार नाम पड़े ठीक है उन में राजिस्थान के अंदर जो सबसे बैस्ट किस्म का जो कोईला पाया जाता है वो कौन सी किस्म होती उन चारों में से, तो वो है lignite, lignite जो सबसे अच्छी quality का जो lignite है वो राजिस्थान में पाया जाता है, और इसका उप्योग क्या से किया जाता है, इसका उप्योग सामरेता है विद्धुत उत्पादन में किया जाता है, देखिए, lignite, कोईले का उप्योग किसी भी रूप में अगर किया जाए तो वो वास्पिक्ता में एक अच्छा उप्योग नहीं माना जाता पर्यावरण की द्रश्टी से क्योंकि ये बहुत ज्यादा प्रोदूर्शन पैदा करता है नेक्ट कुशन देखिए राजिस्थान में लिगनाईट का खनन कहा किया जाता है और बाड मेर के जालीपा कपूरड़ी और गिरल में इसका खनन किया जाता है बिकानेर के बरसिंग सर और पालना में और बाड मेर के जाली पा, कपूर अड़ी और गिरल में इसका खनन किया जाता है नहीं कोशन देखिए राजिस्थान के प्रमुक्तापिय उर्जा संहियंत्र कहां इस्थित है भारत में सर्व प्रतम खनीज तेल कहां खो जा गया था तो ये खो जा गया था असम के अंदर असम में सर्व प्रतम खनीज तेल खो जा गया था नेक क्विश्चन देखिए भारत का प्रमुक्त खनीज तेल उत्पादक छेतर कौन सा है तो ये क्या है यह है Bombay High, यह Bombay नहीं है, यह Bombay High है जो अरब सागर में स्थित है, यहाँ पर खनिश देल का मुख्य उत्पादन छेते हैं, यहाँ सबसे जदा खनिश देल भारत में निकाला जाता है, नेक कुशन देखिए, राजिस्थान में खनिश देल का उत्पादन कहां किया जाता है, तो यह बहुत जदा important है और से concerning question बहुत बार आया है, खासकर मंगला जो oil refinery है उसके उपर, राजिस्थान के पशिम भाग में इसका होता है, और कहां कहां होता है, बाड में, बंगला, सरस्वती oil field में, और जैसल में, घोटारू, तनोट, मनीहरी और टिबा में, और बिकान बाड में, बाड मेर के अंदर मंगला और सरस्वती oil field है, और जैसल मेर के अंदर घोटारू, तनोट, मनीहरी और टिबा है, ठीक है, चली, next question देखिए, भारत के सर्व प्रमुक जल विद्धुत ऊठ जाए, चैयंत्र कौन से हैं, भारत के सर्व प्रमुक जल विद्धुत उट जाए सिंग्यंतर कौन से हैं, भाकडा नागल पर्योजना, दामोदर गाटी पर्योजना और हीराकुंड पर्योजना, आपको पता है, हीराकुंड भारत का सबसे बड़ा डैम पर्योजना भी है, इसकी जो डैम है, यह सबसे बड़ा डैम क्या है, 4,800 के लगभग, इंप्पॉर्टेंच रखते हैं हमारे भारत के लिए जल्विदू तूरजा सहिंत्र के तौर पे नेक क्वेशन देखिए, राईस्थान की सर्व प्रमुख जल विद्धू तूर्जा सहिंत्र कौन सा है? राईस्थान में कौन सा है? चंबल गाटी परियोजना जो है और माही बजाज सागर परियोजना ये जो है चंबल और माही बजाज सागर परियोजना ये राईस्थान क सरप्रमुक जल्विदुत उर्जा सहियत्र है नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान में परमानु उर्जा सहियत्र कहां इस्थापित है राजिस्थान में परमानु उर्जा सहियत्र कहां इस्थापित है तो जब इसके बारे में हम सभी जानते हैं कि यह कहां इस्थित है खो Monogyte मिट्टी में Thorium पाया जाता है। और ये कहां किस राज्य में पाया जाता है मिट्टी में केरल की मिट्टी में केरल की जो मोनोजाइट मिट्टी है वहाँ पर ये थोरियम पाया जाता है और इसको किस विदी से लिया जाएगा इसको आखनन विदी से लिया जाता है किस विदी से आखनन विदी से लिया जाता ह भारत में यूरीनियम जो है वो किस राजे में सरवादिक पाया जाता है तो सबसे ज़्यादा जारखंड में पाया जाता है दूसरे नमबर पे राजिस्थान में पाया जाता है और यही क्रम किसका भी है यही क्रम खनिज जो पदार्त है सरवादिक जारखंड में भारत के अंदर पाया जाते हैं और राजिस्थान के अंदर दूसरे नुमर पे आते हैं तो यही इस्तिती किसकी है यूरेनियम की भी है यूरेनियम खुद भी एक खनिज पदार्त है तो व नेग कोशन देखिए, राजिस्थान के किन जलों में पवन उर्जा के लिए विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है, ये काफी important कोशन है, इसको देख लिजे, ये है जैसलमेर और प्रताबगर्ड, जो हैं, जैसलमेर और प्रताबगर्ड जो जिले हैं राजिस्था जानके इनमें पवन उर्जा की विकाश की प्रबल संबावना हैं, क्योंकि यहां हाउएं काफी त्रीजी से चलती हैं, और भारत के जो तड़िये छेतरें यहां पर भी प्रबल संबावने व्यक्त की गई हैं, यहां पर पवन सेक्नियां भी काफी मात्रा में लगाई में सौर उर्जा के विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है तो देखिए कटी बंदिय छेत्र उस्ट कटी बंदिय छेत्रों में तो आप ही बताइए कि सौर उर्जा सबसे ज़्यादा किस प्रकार के कटी बंदिय छेत्रों में होगी तो वो होगी आप सभी जानते है उस्ट निकटी बंदिय छेत्रों में, तो उस्ट निकटी बंदिय छेत्रों के जो देश हैं, उसमें इसकी प्रवल संभावना व्यक्त की जाती है, सौर उर्जा के विकास की कहां की जाएगी, उस्ट निकटी बंदिय छेत्रों में की जाती है, नेक कोशन देखिए, सौर उर और सौर तौपक आदिरेह permett. यानि इसको तापियो spends वाशल गुछा के तोल पर भी डारेक्व किया जा सकते है थिक है इसमें बिजबियृत्पादन के लावा क्या किया जाता है। सौर कुकर और सौर तापक की रूप में भी इसका यूज किया जाता है ये था आपके इस चैप्टर का अंतियम कोशन और इसी के साथ होता है ये चैप्टर समा प्लास 8 का चैप्टर नमबर 6 और चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाता है आर्थिक क्रियाएं वे क्रिया कलाब जिसमें व्यक्ति स्वैम परिवार के भरन पोशन और धन प्राप्ति हीतु करता है जो कैसी क्रियाएं कहलाती हैं? आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं. ने कोशने देखिए. आखेट करना, भोजन संग्रहन करना, पसुपालन करना, मचली पकरना, कृसी करना, खननादी को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है? आखेट, भोजन, संग्रहन, पसुपालन मश्री पकरना कृसी खनना आदी को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है तो ये किस प्रकार की क्रियाएं हैं ये सभी प्रात्मिक आर्थिक क्रियाएं हैं ये सभी दित्यक आर्थिक क्रियाएं हैं ये सभी कैसी क्रियाएं हैं दित्यक आर्थिक क्रियाएं कहलाती ह नेक कोशन देखिए, व्यापार परेटन वे संचार को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है, तो ये कैसी क्रियाएं है, ये सभी आपके तिर्थेक आर्थिक क्रियाएं है, ठीक है, ये सभी कैसी क्रियाएं है, तिर्थेक आर्थिक क्रियाएं है, नेक कोशन देखिए उध्योग अत्वा विनिर्मान किसे कहा जाता है उध्योग अत्वा विनिर्मान किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाता है कच्चे माल द्वारा उप्योगी वस्तु निर्मान का कारक एकाई यानि हम अगर किसी जगह पर कच्चे माल दारा किसी उपयोगी बस्तू का निर्मान करते ही एसी कोई इकाई ऐसा कोई कारखाना ऐसी कोई जग है वो क्या कहलाती है वो उध्योवत्वा विनिर्मान इकाई कहलाती है नेक क्वेशन देखीए विध्याले इस तर पर वेबसाइक सिक्षा का पाठेकरम लागुक की सूजना के तहत किया गया है तो देखिए हमारे देश में बेरोजगारी बहुत जादा है और इस बेरोजगारी को कम करने के लिए क्या किया गया है पाठेकरम लगाए गया है विध्याले इस तर पर ताकि व्यक्तियों को टेक्निकली साक्षर किया जा सके उनको स्वेरोजगार के लिए प्रेडित किया जा सके तो ये जो कारे किया गया ये कौसल विकास यूजना के तहत किया गया है इसके तहत किया गया है कौसल विकास यूजना के तहत किया गया है यानि IMC और व्यपारिक और स्वेरोजगार को बढ़ावा देने के लिए किये जा रहे है उद्योगों का वर्गीकरण सामने तहा किन आधार पर किया जाता है आकार के आधार पर स्वामित्व के आधार पर और कच्चे माल के आधार पर आकार के आधार पर जैसे कुटिर उद्योग हो गए लगुत उद्योग हो गए बहत उद्योग हो गए स्वामत्त के आधार पर आपके निजी उद्योग हो जाते है मनला उसका सौमित तो किस के उपर, किस के पास है, सरकार के पास है, निजी के पास है, या दोनों के पास है, या फिर किसी अन्नी के पास है, तीक है, इसी तरह कच्छे माल, किस प्रकार के कच्छे माल के उपर आधारित हैं, तो हम कच्छे माल के उपर आधारित वर्गी करण क किया जाता है उध्योगों का वद्धिकर्ण आकार के आधार पर कौन-कौन से भागों में किया जाता है तो कौन-कौन से भागों में किया जाता है कुटिर उध्योग लगू उध्योग और व्रहत उध्योग कुटिर यानि क्या होता है कुटिर यानि घर यानि कुटिर यानि लगू उद्योग और व्रहत उद्योग इस प्रिकार से उद्योग का आकार के आधार पर तीन प्रिकार से वर्गे करण किया जाता है नेक कोशन देखिए, कुटिर अत्वा घरीलू दो किसे कहा जाता है, देखिए अभी मैंने इसको describe किया था, कुटिर यानी घरीलू, कुटिर, कुटिर यानी कुटिया, नेक, इसको देखिए, छोटे पैमाने पर पर परिवार के सदस्चियों की साहता से अपने घर पर जाते हैं, ऐसे उध्यों क्या कहलाते हैं, उठी रत्वा घरील उध्यों कहलाते हैं, नेक कोशन देखिए, लगू उध्यों किसे कहा जाता है, लगू उध्यों क्या होते हैं, छोटे इस तर पर होते हैं, जिसमें दस से सौस्वरमिक कारे करते हैं, छोटे कार खानों में च चोटी-चोटी होती हैं, तो ऐसे उद्योग क्या हाते है लग उद्योग कैलाते हैं और जब इनका example देखें तो वह क्या है माचिस उद्योग हो गया आपका इपा इट उद्योग रंग चपाई के उद्योग, इससा भी कैसे हैं, यह लगू उद्योग के उधारन है, he's No question द वहां स्रमिक का उप्यूग होता हो तो ऐसे उध्योग कैलाते हैं व्रहत उध्योग कैलाते हैं और उनके उध्योग जब देखें तो सूती वस उध्योग, सीमेंट उध्योग, लोहा इसपात उध्योग, आटो मोबाइल के उध्योग ये सभी कैसे हैं ये व्रहत उध्योग क स्वामित्व के आधार पर उध्योगों को कितने भागों में वर्गी करत किया गया है जो स्वामित्व के आधार पर चार प्रकार से उध्योगों को वर्गी करत किया गया है नेक वेशन देखिए निजी छेत्र के उध्योग किसे कहा जाता है निजी छेत्र के उध्योग किसे कहा जाता है तो निजी से भी आप समझ में आ रहे हैं हमने क्या कहा था हम इसको सौमित्व के आधार पर देखते हैं, संचालन के आधार पर देखते हैं, तो निजी छेत्र उध्योग क्या है? किसी निजी व्यक्ति के द्वारा है ना, एक या एक से अधिक व्यक्तियों के सम्हू द्वारा संचालत है सौमित वाला उध्योग है ना, या फिर ये कह पहते हैंшиеन को निजी छेत्र के उद्ध्यों कहा जाता है नेकॉसेन देखिये सावजिंक छेत्र see agricultural या न 박श कर जो नेको एसी उद्ध्यों को ऑन चे wrists उते हैं उनका सामेमर कि सके अधिकार चेत्र में आता है तो किसके अधिकार सरकार के अधिकरत कि द्वारा किया जाता है , इसमें गभर्मेंट और गयर सरकारी और सरकारी दोनों ही व्यक्तियों का सम्हूं होता है और इसलिए सहिंप्ति छेत्र के उद्योग इनको कहा जाता है तो राज्यों और व्यक्तियों के सम्हूं द्वारा जिसे मारूति उद्योग लिमिटेटिस का एक अच्छा उद्वार्ण है तो ये कैसा उद्य लोगों का स्वामित वे संचालन किसके द्वारा किया जाता है, तो सहिकारी छेट्रों वो होते हैं, जहां पे मान लेजिए कुछ गुरूप बन गया, हमें कोई काम करना है, पांच विक्ति एक काम को जानते हैं, तो पांच विक्ति एक गुरूप बनाया, और उन्हों नहीं दीरे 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 ऐसे ही लोगों को जोड़ा और बड़ा ऐसे बहुत सारे लोग जोड़ गए उन्हीं के दोरा स्वामित किया जा रहा है उन्हीं के दोरा संचालन किया जा रहा है तो ऐसे उद्योग साहिकारी छेतर के उद्योग कहलाते हैं जैसे सामने तक कच्छे मा उत्पादकों या पूर्ती कारों कमंगारों अत्षवां दोनों दौरा जैसे आनंद मिल्क डेर्ड यूनियन il Lenoсти हो गया है सरय्षगि यह हो गया इसमें क्या होता है जो लोग कच्छा माल प्रोवाइड कराते हैं जो लोग उसमें काम करते हैं उन्हीं के द्वारा उसको संचालेट भी किया जाता है और उन्हीं के पास उसका सौमित्वे भी होता है तो ऐसे चेत्र के उद्योग कैलाते हैं नेक क्वेशन देखिए कच्छे माल के आधार पर उद्योगों को कौन-कौन से भागों में वर्गी करत किया गया है यह कौन-कौन से उद्योग हैं कच्छे माल के उपर आधारित, करसी आधारित, समुद्व आधारित, खनीज आधारित और वन आधारित उद्योगी सबी उद्योग कैसे हैं यह कच्छे माल के उपर आधारित उद्योगों का वर्गी करण है नेक क्वेशन देखिए कच्छे माल का आधारित उसमें वर्गिकरण में देखें, तो जो एक खादस अंसादन है, सक्करव नस्पती तेल, सूती वस्त्र, डेरी उत्पाद, वे चमडा उद्योग जैसे उद्योग हैं, ये किस प्रकार के उद्योग हैं, ये कैसे हैं, ये किरसी आधारित उद्योग हैं सभी, कच्चे माल पर कौन सी, ये सभी किस के उपर आधारित हैं, ये किर्सी के उपर आधारित हैं, तीक है, इस बात का अब याद रखेगा, और ये कोशिन पूछा भी गया है, कि चमड़ा उद्योग किस प्रकार के कच्चे माल पर आधारित उद्योग गए, तो ये देखिए, य क्योंकि आपको पता है क्रिसी के अंदर क्या आता है, क्रिसी के अंदर पसु पालन भी involved होता है, क्रिसी के अंदर केवल फसल उगाना ही नहीं होता है, क्रिसी के अंदर पसु पालन भी होता है और चमड़ा कहां से मिलता है, सामाने ते पसु की द्वारा मिलता है, तो इस वज ते देखिए-आप इससी समझी तो यानी क्या होता है समद्र आधरित उध्योग नेक पूशन देखिए आधार भूत उध्योग किसे कहा जाता है, तो देखे किसे कहा जाता है, खनीज आधारित उध्योगों को, क्यों कहा जाता है, देखे खनीज, जैसे कि आप लोहा निकालते हैं, खनीज के तो लोहे से आप बनाएंगे, अगर आप लोहा ही नहीं बनाएंगे, तो बड़ी- जैसे आधार भूत उध्योग कहलाता है तो खनिज आधार भूत उद्योग कैसे होते हैं आधार भूत उध्योग कहलाते हैं नेक्कूशन देखिए वन आधारित उध्योगों के उधारण बते हैं राजस्थान लगु उध्योग निगम किस प्रकार कारे करता है। राजिस्थान में कुटी रिवेम लगू उध्योगों के विकास है तु राजस्थान लगू उध्योग निगम किस प्रकार कारे करता है? ये निगम रियायती दरों पर रिंड प्रोऐड कराता है, तक्निकी साहता देता है और विप्रिणन यानि मार्केट जो दिया जाता है विपरन की सुविधाय प्रदान करता है यानि बेशनी की सुविधाय वो प्रदान करता है तो राज्थान लगू उद्योग निगम उद्योगों के लिए क्या क्या करता है निगम रियायती दरों पर रेंड प्रोवाइड कराता है तक्नीकी सहेता मुहिया कराता है और विपर वित्य संसादानों की कमी, कच्चे माल की कमी, सीमित बजार, उत्पाद गुणवत्ता, उर्जा की कमी, अफसिष्पदार्दों का उप्योग आदी। जैसलमेर और जोधपुर में जो खादी बनाई जाती है, वो कौन सी ऐसी खादी है, जो बहुत पिरसिद्ध है, और वो है मैरीनो खादी, इसको क्या कहा जाता है, मैरीनो खादी है, जो जैसलमेर और जोधपुर की बहुत पिरसिद्ध है राजिस्थान में, नैक कोशन देख तो किस जिले से संबन देता है जैसल मेर से राइस्थान के जैसल मेर जिले में उनी खादी से बर्डी बनाया जाता है ठीक है चलिए नैक कोशन देखिए राइस्थान के किस जिले के कंबल प्रिसिद्ध है राजिस्थान के किस जिले के कंबल प्रिसिद्ध है तो उनी कंबल क बहुत प्रसिद्ध्य है राइस्थान की. Nah question देखे. और ग्रामुद्ध्योग संस्थानों में नाम से अगर देखा जाया तो हमें ऐसा लगता है कि वाल खादी का काम किया जाता होगा यानि वस्त्रों का काम किया जाता होगा लेकिन एक्ट्वल्टी क्या है यहां सूती उनी वरिस्मी धागों से बनी वस्तों के अलावा भी कारे किया दाता और वो कौन से कारे हैं मदुमक्खी पालन अगर्वत्ती निर्मान चर्म उध्योग के अंतरगत जूते चपल पर्स थैले आदी जो बनाई जाते हैं सब कैसे आते हैं यह किसमें आते हैं यह खादी वे ग्राम उध्योग संस्ताओं के अंतरगत आते हैं क्या क्या आते हैं मदुमक्खी पालन अगर्वत्ती निर्मान चर्म उध्योग से समंधिन जैसे जूते चपल पर्स थैले आदी बस्तों का जुर्मान कर रहे हैं यह सभी खादीवे गराम उद्योग संस्तावों में आता है चलिए नेक कोशन देखिए बुनकरों को सरकार द्वारा किन कारेकरों के तहद साहिदा प्रदान की जाती है तो देखिए इन में जो कारेकरम है ये काफी इंपोर्टेंट है एक इकरत ग्रामिन विकास कारेकरम आवास साहिता प्रदान करती है नेक कोशन देखिए राजिस्थान में किन छेत्रों में गन्ने के रच से गुडवे खांड़ सारी का निर्मान किया जाता है तो किन छेत्रों में किया जाता है कोटा बूंदी भीलवाडा और उदैपुर जिले में ये कारे होता है कोटा बूंदी और इसमें एक बहुत important question है वो ये कि मौसमी उद्ध्योग किसे कहा जाता है तो देखिए इस चीज को आप इस प्रिकार से समझ सकते हैं जब गन्नी की फसल होती है क्या होती है गन्नी की फसल होती है तो जब गन्नी की फसल होगी तभी तो गुड़ बनेगा तभी तो खांडचारी बनेगी तभी तो सक्कर का निर्बान होगा तो क्या हुआ गन्नी की फसल के उपर आधारित हो गए ये उद्ध्योग तो ऐसी इस्तिति में क्या होगा जब ग मौस में उद्ध्योग कौन सा है तो ऐसे उद्ध्योग जो एक पर्टिकुलर समय में एक निश्चिस समय में ही चलते हैं जैसे कि सक्कार उद्ध्योग रस गुडु और खांडशारी का उद्ध्योग यह कैसे टाइम पर चलेगा जब आपके गन्नी की फसल आएगी तभी चल हें तो किन शेत्रों में दिखें अलवर, भरतपूर, सवाई, माधव़पूर और जैपूर आदि यहां पर क्यों है क्यों कि जहां पर سर्सूं पैदाज ज्यादा होती है वहाँ समंने तर्टेल ज्यादा निकाला जाता है क्योंकि अपनी राइसान में सब बहुत मात्रा मे सर्सों का तेल मिला निकाला जाता है तो अलवर में तो अलवर भरतपुर सवाई मादोपुर जैपुर यहां पर क्या है सर्सों की खेती बहुत होती है और यहां पर पैदावार भी काफी अच्छी है तो इसी वज़े से तेल घानी छेत्र भी यहाँ पर इस्ठित हैं तो राजिस्थान के अलवर, भरतपूर, सवाई, मादुकूर और जैपूर जैसे छेत्र हैं वहाँ पर तेल घानी छेत्र सरवा दिखें नेक क्रश्षन दिखें राजिस्थान के किस जिले में मूमफली के तेल की खल निर्मित की जाती है राजिस्चान के किस जिले में मूमफली के तेल की जाद रखे सुरसूं के तेल की नी मूमफली के तेल की खल निर्मित की जाती है तो कहां पर की जाएगी अजमेर साइड में क्योंकि अजमेर में यहां इसकी पैदावार होती है तो अजमेर में कोटा बूंदी बारा वे पाली में भी तिली के तेल की खल बनाई जाती है लेकिन अजमेर में किस की बनाई जाती है मुंगफली की अलवर जैसे चेत्रों, अलवर सवाई मतपुर जैसे चेत्रों में किस की है वहाँ पर आपको सर्सों की मिलेगी खल यहाँ पर आपको अजमेर में मुंगफली की मिली गए और कोटा बूंदी, बारा और पाली में तिली के तेल की खल मिलती है चलिए, नहीं कोशन देखिए राजिस्थान के जैपुर जिले में इस्थित जोहरी बजार किस हेतु विश्व पिरसिद केंदर है देखिए ये कोशन रिपीट है हुआ है और ये कोशन आभी चुका है तो इस चीज को याद रखेगा ये किस के लिए प्रिसिद है? सोने चांदी के आभुसणों रतनों के लिए ये जो जैपुर का जोहरी बजार है वो सोने चांदी के अभुसणों रतनों के लिए बहुत प्रिसिद्ध है, विश्व प्रिसिद्ध है केंद्र है, राजिस्थान का, नेक क्वेशन देखें, राजिस्थान में लाल पत्थर किस जिले में पाया जाता है, तो देखें, लाल पत्थर के आपने बहुत सारे कार ख पाये जाता है धौलपूर में इसी तरीके से नेक कोशन देखिए राजस्थान में संग्मर्मर का पत्थर किस जिल्य में पाये जाता है राजस्थान में संग्मर्मर का पत्थर किस जिल्य में पाये जाता है तो किस जिल्य में राजिस्थान में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है राजिस्थान में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है देखें लाल पत्थर किस में पाया गया था धौलपूर में और पीला पत्थर जैसल मेर में पाया जाता है इला पत्तर कहां पाया जाता है, जैसल मेर में, नेक कोशन देखिए, राजिस्थान में कोटा स्टॉन किस जिले में पाया जाता है, तो देखिए, इसके तो नाम से ही निश्चित है, ये कहां पाया जाएगा, कोटा स्टॉन, कोटा यानि कोटा में पाया जाएगा, तो कोटा कोटा में मुख्यतर पाया जाता है इसलिए इसको कोटा कहा जाता है नेक कोशन देखिए राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर किस जिले में पाया जाता है राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर जो है वो किस जिले में पाया जाता है जाल और में ग्रेनाइट पत्थर राजधानी किसे कहा जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट कोशन है सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है तो सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है यहां भारत की बात की जा रही है और सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है नेक राजिस्थान का उद्धोग, राजिस्थान का जो सबसे प्राचिंतम उद्धोग है वो वस्त निर्मान को, वस्त निर्मान जो उद्धोग है उसको माना जाता है, नेक क्वेशन देखे, भारत में सूती वस्त्रों का सरवाधिक उत्पादन कहा होता है, तो कहा होगा, वो हो महाराष्ट और गुजरात में भारत में जो सूती वस्त हैं उनका सरवाधिक उत्पादन महाराष्ट और गुजरात छित्र में होता है राजिस्थान में सूती वस्तों से संबंधित पहली मील कहां वे कब इस्थापित के गई तो देखिए अठारा सो नवासी में अजमेर के ब्यावर में इसको इस्थापित किया गया था 1809 में सूती वस्तों से संबनी जो पहली मील बनी थी वो कहां थी 1809 में अजमेर के ब्यावर में स्थापित की गई थी next question देखें राज스न का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाता है मैंचेस्टर यह है भीलवाडा राजिस्थान का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है मैंचेस्टर? यह है भीलवाडा, राजिस्थान का जो मैंचेस्टर है भीलवाडा को कहा जाता है राजिस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है तो राजिस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है तो राजिस्थान की वस्त्र नगरी कौन सी है वो भी भीलवाडा ही है राजिस्थान की मैंजेस्टर और राजिस्थान की वस्त्र नगरी कौन सा है भीलवाडा जिले को कह जाता है इस भीलवाडा के साथ जब राइस्तान के जैसे वस्तरों के लिए जैसे भीलवाडा फेमस है वैसी हमारे भारत में अन्य के इससान अलगलग चीजों के लिए फेमस हैं जैसे ढाका की मलमल मसूली पटनम की छीट काली कट के केलिंग को और बुरहानपूर सूरत औ वस्तरों के मामले में भाका की मलमल मसूली पटनम की छीट काली कट के केलिंग को बुरहानपूर सूरत और बाड़ूद्रा के सुनहरी जरी यह सभी विश्तविक्छात है अपनी अपनी जगय पे यह कोश्चन आपके जो सीटेट में हैं ये दो बार आ चुका है कितनी बार दो बार आ चुका है तो ये छोटा कोशन ही ये फिर दोबारा भी रिपीट होने के बहुत चांचिज रहते हैं ऐसे कोशन के तो इसको भी याद रखेगा चलिए नैक कोशन देखिए भारत में सरवपर्थम कब वे कहां समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने ही तो प्रियास किया गया था तो कहां किया गया था ये 1904 सीव में मदरास के अंदर किया गया था भारत में जो सरवपर्थम जो समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने का काम किया गया था वो कहां किया गया था मदरास में 1940 में किया गया था इसको आप याद भी कैसे रक सकते हैं, देखिए समुधरी CPI पहुत देखे तो écसे मुद्रे के समहें आई समुधर क чув teammate कहां मिलेगा आपको मेगा सिटि और यह डक्षिनी छेत्रों में सरवादिक मिलेगा तो यह क्या है मदरास ऐसा ही शहर है जहां के पास समुद्र टकराता है तो 1940 में कहां किया गया था मदरास के अंदर समुद्री सीप्लियों से सीमेंट बनाने ही तो पहली बार प्रयास किया गया था नेक कुशन देखिए राजिस्थान राज्य का पहला सीमेंट कार खाना कब वे कहां बनाया गया तो कब वे कहां बनाया गया 1915 में बूंदी जिले के लाखेरी में इसको बनाया गया था पहला सीमेंट कार खाना जो राजिस्थान का था 1915 में इस्थापित किया गया था बूंदी जिले के लाखेरी में कहां पर बूंदी जिले के लाखेरी में सीमेंट कार खाना राजिस्थान में पहली बार इस्थापित किया गया था 1915 में नेक क्वेशन देखें, सीमेंट उद्योग हेतू कच्चा माल क्या क्या आवश्यक है, सीमेंट उद्योग के लिए जो कच्चा माल होता है, क्या क्या हमें हमें होता है, वो उसमें पूछा गया है, तो कौन-कौन चा आप योगी है, चूना पत्थर चाहिए होता है सीमेंट उ देखिए, राजिस्थान के किस जिले को सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्स जिला मना है, तो किसको मना है, चितोडगर को, क्योंकि यहाँ पर बहुत मात्रा में इसको तच्चे माल की उखलब देता, आसान्थनी से हो जाती है, तो इसी वज़े से यह जो छेतर है, इसको सी करमील, कब वकिस जिले में स्थापित के गई, राजिस्थान की जो पहली सकरमील थी, वो कब वकिस जिले में स्थापित की गई थी, तो कब की गई थी, 1932 में चितोडगर के भूपाल सागर में की गई थी, तो वरत्मान में बंद है, 1932 में चितोडगर के भूपाल सागर मे की गई थी 1935 में जो की राजिस्टान की पहली शक्रमील थी ठीक है और ये वर्तमान में कारेरत नहीं है बन्द हो चुकी है यह नहीं कोश्चन देखिएं सेज किसे कहा जाता है very very important question सेज किसे कहा जाता है एसी जैड सेज किसे कहा जाता है सेज बचों उसे कहा जाता है जो तीवर अध्धोगी के विकास परोजगार के साधनों में व्रद्धी के उद्देशय से विशिष्ट छेत्रों का निर्धारन किया जाता है जो मलब प्राद्धोगी के विकास हो रोजगार जादा हो सके तो इसके लिए हम गौर्मेंट ने क्या किया चोटे छोटे छेत्रों में यगयों को बाढ़ दिया और एक विशिष्ट इस्थान उनका नाम दे दिया तो इस निर्धारण में जो अलग-अलग छेत्रों कश्रों कर नरधन जो किया गया है वो क्या कहलाता है सेज कहलाती है ठीक है और जब बात करें रायश्तहन का सबसे बड़ा सेज कहां इस्थापित किया गया है तो वो भी हमें पता होना चाहिए राहिस्थान का जो सबसे बड़ा छेत्र है सेज का हुआ है सीतापुरा जैपुर में सीतापुरा जो इंडर्स्टिल एरिया है, जिसको हम सामाने तोर पर क्या बोलते हैं, सीतापुरा इंडर्स्टिल एरिया जो जैपुर में इस्तापित है, ये रायस्थान का सबसे बड़ा सेज है, क्या है ये, रायस्थान का सबसे बड़ा सेज है, सीतापुरा जैपुर में, चले, नया कोश्चन देखिए, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड किस जिले में इस्तित है, तो किस जिले में इस्तित है ये, उदयपुर में, उदयपुर में जो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड है, वो उदयपुर में इस्तित है, नया कोश्चन देखिए, राजस्थान के कि किन जिलों में राइसायनिक उध्योगों का कारे मुखितर किया जाता है। राइस्थान में इंजिनेरिंग उध्योगों का कारे किया जाता है। किस जिले में इस्थित है तो देखे इसके नाम से ही पता है कि जुन-जुनों के खेतरी में इस्थित है। और इसी के साथ आपका होता है ये चेप्टर समाप क्लास एट का चेप्टर नबर सैवन तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमीशा की तरब बिना देरिक के साथ। कोशन नमबर वन है आपका भारत में पहली जंगर्णा कब हुई थी। भारत में जो पहली जंगर्णा है वो कब हुई थी। तो कब हुई थी। ये सन 1872 इसी में हुई थी। सन 1872 में भारत की पहली जंगर्णा हुई थी। Second question है, भारत की पहली संपूर्ण जन्गर्णा कब हुई थी? देखे, पहली जन्गर्णा और पहली संपूर्ण जन्गर्णा दोनों questions में अंतर है, तो देखिए, भारत की पहली संपूर्ण जन्गर्णा कब हुई? वो 1881 में हुई, 1881 में हुई, है नो? चलिए, next question देखिए, पिरते एक दस वर्ष में किसके द्वारा भारतिय जणगर्णा का कारेक किया जाता है पिरते एक दस वर्ष में जो भारतिय जणगर्णा होती है वो कारेक किसके द्वारा किया जाता है इसके लिए भारती जनगन्ना विभाग का नियमान किया हुआ है जो कि हमारे हर दसवर्स में भारती जनगन्ना का कारे करता है। कौन करवाता है यह भारती जनगन्ना विभाग। सन 2011 की जंडगंडना के अनुसार भारती जंसंक्या का कितना प्रतिसत राजिस्थान में निवास करता है? राजिस्थान राजिय के कितनी प्रतिसत आबादी गाउं में निवास करती है? जंसंक्या वित्रण किसे कहा जाता है? जंसंक्या सगन छेत्र किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? ऐसे छेत्र जहां जंसंक्या अधिक होती है उसको क्या कहा जाता है? जंसंक्या सगन छेत्र कहा जाता है। और एक जगे 500 लोग रहे रहें तो कौन सा सगन होगा? जिसमें 500 लोग रहे रहें और जहां एक किलोमेटर में 5 ही लोग रहें वो कौन सा होगा? वो विरल शेत्र होगा है ना? चली ने कौश्या देखिए। जंसंक्या घनत्व किसे कहा जाता है? जंसंक्या घनत्व किसे कहा जाता है? तो ये क्या है? किसी इस्थान की जंसंक्या एवं उसके छेत्रफल में जो संबंद बताता है वो क्या कहलाता है? जैसे कि हमारे राजिस्थान में इतने भाग में इतने लोग रह रहें हैं तो वो छेत्रफल के हिसाब से जो संख्या बताई जाएगी वो क्या क्या लाएगा वो उसकी जनसंख्या घनत्वा निकालने में मदद करता है राजिस्थान का जनसंख्या घनत्वा कितना है तो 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 राजिस्थान क में 200 व्यक्ति निवास करते हैं इसी तरीके से जब बिहार की बात करते हैं तो बिहार में तो ग्यारे सो वेक्ती पृती वर किलोमीटर से भी अधिक है, चलिए नैक कुशन देखी, एक गाऊं की जनसंक्या हजार है, वे गाऊं का छेत्रफल पचास वर किलोमीटर है, तो गाऊं का जनसंक्या घनत्व क्या होगा? एक गाउं की जन्शंक्या हजार है वह गाउं का छेत्रफल पचासवर किलोमेटर है तो गाउं का जन्शंक्या घनत्व क्या होगा देखे इसमें क्या करना है आपको जन संक्या में 6 तरफल का भाग दे देना है तो आपको एक किलोमीटर में लह रहे लोगों की संक्या पता लग जाएगी तो जब हम देंगे तो क्या निकलेगा हमारा 20 निकलेगा 20 व्यक्ति पिर्थी वर किलोमीटर जो व्यक्ति पिर्थी व किस एक जिले में ही निवास करता है राइस्थान राज्य की कुल जन्चंक्या का दस प्रितिसत भाग किस एक जिले में ही निवास करता है राइस्थान में एक ऐसा जिला है जिसकी पूरी जन्चंक्या जो राइस्थान के उसके अकेला दस प्रितिसत भाग केवल एक ही जिले म कम भाग किस जिले में निवास करता है राइस्थान राजे कि कुल जंचंक्या का 1,25 सथ से भी कम लगता है। और क्यों हैं? क्योंकि ये मरुस्तलिय चेत रहें, यहां रहना इतना आसान नहीं है, तो ये चेत फल ज्यादा होने के वावजुद यहां पर लोग कम रहते हैं, तो यहां पर एक प्रतिसत से भी कम जनसंक्या निवास करती है. नेक क्योंशन देखिएं, पश्यमी राजिस्θान के मरुस्तलिय भाग کی 61% भूमी पर राज्य की कितनी प्रतिसत जनसंक्या निवास करती हैं? सबसे ज्यादा सघन संख्या निवास करती है और इस छेत्र का जो ऑसत घनत्व है जनसंख्या घनत्व है वह 130 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलूमीटर है देखें यह कोशन इंपोर्टेंट क्यों है उसका एक कराण भी है यह थार मरुस्तल है जिस यहां पर राजस्तान का करना की जाए तो ठार मरुस्तल के अंदर स्थितियां ज्यादा अनुकूल है रहने के लिए तो इस वज़े से अन्य मरुस्तली छेत्रों के कंपेरिजन में यहां पर ज्यादा जन्शंक्या घरत्यों है इसलिए कोशन बार-बार पूंचा जाता है तो कितनी जन्शंक्या न मेवास करती है जो की करीबन 130 वेक्ति प्रती वर किलोमेटर का जन्शंक्या घरत्यों करती है ने कोशन देखिए राज्थान राज्या के पूर्वी समतल मैदानी छेत्र अरावली परवतिये वे दक्षिन पूर्वी पठार छेत्र और पश्चिमी मरुस्तली छेत्र में जन संग्या घरत्यों किस प्रकार का है तो देखिए इन तीनों की परिष्टितियां अलग-अलग एक राज्थान राज्या के पूर्वी समतली मैदान है यहां पर सभी परिष्थितियां बहुत ज्यादा नुकूल होती है तो रहनीके साब से जगन घरत्यों होता है इसी तरीक तो यहाँ पर इतना जन घनत्व नहीं होता है, यहाँ विरल जन घनत्व पाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर क्या नहीं होता है, यहाँ पर अनुकूल परिस्तिया नहीं होती, इस वज़े से यह विरल जन घनत्व वाले छेत्र हैं, नहीं कोशन देखिए, राइस्थान राज धौलपूर, जैपूर, टॉंक, सवाई माधोपूर, करॉली और भीलवाड़ा आदी जो जिले हैं ये कैसे हैं ये पूरू समतल मैदानी छेत्र के वो हिस्से हैं जहां पर बहुत ज़्यादा सघन क्या पाया जाता है सघन जन संख्या घनत्व पाया जाता है नेक कोशन देखिए राजिस्थान राजय के पूरू समतल मैदानी छेत्र का जन घनत्व कितना है तो देखिए पच्चिमी राजिस्थान में कितना था एक सो तीस प्रतिवर किलोमेटर और यहाँ पर कितना है लगबग तीस वेक्ति प्रतिवर किलोमेटर है पूरे राजिस् देखिए। निश्यत अवदी में जनसंख्या में हुए बदलाव कमी या व्रद्दी की दर क्या कैलाती है। इसको क्या कैरते हैю जनसंख्या व्रद्दी कै만ी कीज़लती है। यह क्यों बोल देते हैं कि ये तो क्या है ये आपकी व्रद्धीदर है क्योंकि यहाँ व्रद्धीदर लगती है व्रद्धीदर का उपयोग किया जाता है सब्द का लेकिन जब कमी होती है तो क्या कहेंगे तब भी ये जंचंक्या व्रद्धीदर ही कहलाती है इस बात का आप याद किसी चेतर में किसी अवधी में जनसंक्या कम हो जाये तो ऐसी व्रधीदर क्या कहलाती है किसी चेतर में किसी अवधी में जनसंक्या कम हो जाये तो ऐसी व्रधीदर क्या कहलाती है तो क्या कहलाएगी ऐसी व्रधीदर जिसमें रिणात्मक व्रधीदर कहलाती है तो ऐसी व्रद्धीदर क्या कहलाईगी किसी छेत में अगर किसी अब्धी में किसी समय में जन्संक्या आधिक हो जाए तो ऐसी व्रद्धीदर क्या कहलाती है तो वो रनात्मक कहलाती है और ये क्या कहलाती है धनात्मक प्रद्धीदर कहलाती है जब घट जाए, कम हो जाए तो रणात्मक प्रदीदर, और बढ़ जाए तो धनात्मक प्रदीदर, पस यह ना सही अंतर है, चलिए, ने कोशन देखिए, राइस्थान की जंसंख्या प्रदीदर प्रती दसक कितना प्रतीसत रही है, जो जंगर्ना 2011 हुई थी, उसके हिसाब स राइस्थान की जंसंख्या प्रदीदर है, वो कितनी है, वो है 21.31 प्रतीसत, वो कितनी है, 21.31 प्रतीसत, चलिए, ने कोशन, जंसंख्या प्रदी किन कारुकों पर निर्भर करती है, यह काफी important कोशन है, जंसंख्या प्रदी किन कारुकों पर निर्भर करती है, तो देखि स्थान से दूसरे स्थान पर कोई व्यक्ति अपना अगर निवास स्थान परिवर्थित कर ले तो उसका प्रवास कहलाते हैं मतलब वो एक जगे अभी रह रह रहा है फिर वहाँ छोड़ के चला जाए हमेशा के लिए और दूसरी जगे रहने लगे तो वो क्या कहलाएगा वो प्रवास तो इसमें से कौन जी प्राकरतिक गटना है जन्म भी प्राकरतिक है मिर्तियों भी प्राकरतिक है प्रवास तो प्राकरतिक नहीं है क्योंकि वो हमारी सोच के उपर बहुत सारे कारणों के उपर ने उपर करती है तो वो प्राकरतिक नहीं है वो एक बहुत धिक का तो प्राकर्तिक व्रद्धी के कारण क्या है जन्मी या मिर्ट्यू तो जन्मी या मिर्ट्यू की संक्या से जन्शंक्या में बढ़ाती या घटत जो होती है वो जन्शंक्या में प्राकर्तिक व्रद्धी कहलाती है वो क्या कहलाती है जन्शंक्या की प्राकर्तिक व्रद्धी कर लिया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा अपना इस्थाई रुक्षिन जब निवास परिवर्तन कर लिया जाता है तो वो एक जगे से कम होकर एक छेतर से हट कर दूसरे छेतर में जाएगा तो वहां की व्यर्दी हो जाएगी और यहां कभी हो जाएगी तो प्रवास भी ज जब एक इस्थान से किसी व्यक्ति के जाने को उत्प्रवास कहते हैं देखें इस जगे अब कोई व्यक्ति रह रहा है और वो इस जगे जा रहा है तो जब यहां के लिए पूंचा जाए कि यहां पर क्या हुआ तो इस व्यक्ति का उत्प्रवास हो गया ठीक है इसका यहां पे क्या हो गया उत्प्रवास हो गया और यह यहां गया तो यह क्या हो गया यह क्या हो गया नेक कोशन देखी उसमें आपको पता चलेगा आप्रवास किसे कहा जाता है आप्रवास क्या कहलता है आप्रवास एक इस्थान से किसी वक्ति के आने को आप्रव यही इसमें अंतर है चलिए नहीं कोशन देखिए आंतरिक प्रवास किसे कहा जाता है जब वेक्ति जो होता है एक देश की सीमा के अंदर ही अपना प्रवास करे या कहें एक देश की सीमा के अंदर ही अपना आवास से थंतरन करे तो वो क्या कहलाएगा आंतरिक प्रवास कहला नेख कोिशन देखिँए talent. दो देशों के मद्य होने वाले प्रवास को क्या कहा जाता है ? वो केलेगा अंतरराश्ट्रिय प्रवास जब देश के अंदर हो रहा है तो अंतरिक प्रवास और बहार हो रहा है मैंक दूसरे देश में जा रहा है विक्ति तो वो क्या कहलाएगा अंतर राष्ट्रिय प्रवास कहलाता है नेक कुश्चन देखिए राजस्थान में सन 2011 की जणगंडना के अनुसार किन जिलों में सरवाधिक जणशंक्या वर्दी दर थी किस में की गई थी? बार्ड मेर और जैसल मेर में नेक कुशन देखिए राइस्थान में सन 2011 की जणगर्णा की अनुचार किस जिले में सबसे कम जन्चंक्या वर्दीदर थी? राइस्थान में सन 2011 की जणगर्णा की अनुचार किस जिले में सबसे कम जन संक्या व्रद्धी दर थी तो किस जिले में थी वो थी आपके गंगा नगर में सबसे ज़्यादा किस में थी बाड मेर और जसल मेर में और सबसे कम किस में थी गंगा नगर में राइस्थान के वे आर्जिले जिनकी जन्शंक्या व्रधी दर भारत की ओसत जन्शंक्या व्रधी दर 17.6% से कम थी यानि 2011 की जो जंगर्ना हुई थी उसमें भारत की ओसत दर जन्शंक्या दर किती थी 17.6% और रायस्षान के ऐसे आर्जिले हैं जिनकी ओस्त जंशंख्या व्रधीदर जो है वो उससे भी कम रही तो वो कौन से आर्जिले हैं तो कौन से आर्जिले हैं वो जुनजुनु, पाली, बुंदी, चित्तोडगर, सीकर, हनमानगर और टॉंक। जुनजुनू, पाली, गुंदी, चित्तोडगर, सीकर, हन्मानगर और टॉंप ये वो आर्जिले हैं जहां भारत की ओसर जन्शंक्यादर जो की 17.6 पृतिसत रही थी 2011 की जन्गाणा में उससे भी कम जन्शंक्यादर दीदर इन 8 जिलों की रही थी चलिए, नेक कुशन देखिए, लिंगानुपाद किसे कहा जाता है, लिंगानुपाद किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है, पृति हजार पुरुसों पर इस्तियों की संख्यादर जैसे कि मान लिजे एक हजार पुरुस हैं और उसी जगे पे मान लो 888 जो जन्शंक्यादर के भारत के किन राज्यों अत्वा केंद्र सासित प्रदेशों में इस्त्रियों की संख्या पूर्सों से अधिक है। और किन राज्यों की संख्या पूर्सों की संख्या प्रदेशों में आते ही जहांपर संथ्त्रियों की संख्या जादा है। राइजिस्थान में सन 2011 की जंडगर्णा के अनुसार लिंगानुपात क्या है क्या था यहाँ पे 928 राइजिस्थान पूरे स्टेट का जो आपका लिंगानुपात था यानि एक हजार पूरसों पे 928 इस्त्रिया हैं पहले ये रेशो और भी कम था लेकिन अब धीरे-धीरे स कम होता जाता है यानि पूरसों प्रती हजार पूरसों के अगर इस्त्रियों की संक्या कम होती जाती है तो बहुत सारे हमारे एक तरीके से समाज का पतन होने लगता है इस्त्रियों के प्रती आक्रमक्ता और क्राइम्स बढ़ने लगते हैं जो कि हमारे लिए समाज के लिए बहुत ही नुकसान दे चली, नए कोशन देखिए, राजिस्थान में सन 2011 की जंगर्णा की अनुसार, 6 वर से कम आयू के बच्चों में लिंगानुपाद क्या है, यानि इसका अर्थी यह है, कि जब 2000 ग्याने की जंगर्णा हुई थी, तब 6 वर से कम जो बच्चे थे, उनकी बीच में लिंगानुपाद क्या था, तो देखिए, उस्वत लिंगानुपाद मात्र 288 था और यह एक बुरे भविश्य का संकेत है, क्योंकि इस्त्रियों की अगर संक्या कम होने लगी, तो सामाजिक पतन स्टार्ट हो जाएगा और यह बहुत नुकसान दे होगा, यह जो 888 ही लड़कियां थी, यानि एक हजार लड़के और 888 लड़कियां पैदा हुए, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है, नेक कोशन देखिए, भारत सरकार द्वारा देश में महीला ससक्तिकर्ण एवन बेटियों के अधिकारों को सुनिश्यत करने के लिए, जनवरी 2015 म देश में किस योजना को प्रारम किया गया है, तो देखिए, इस योजना को बहुत जादा आपने देखने को मिलेगा, आपने पढ़ा भी होगा, लेकिन आपको याद नहीं है, तो बता देते हैं, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो योजना है, वो जनवरी 2015 में भा सरकार द्वारा बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना लागू की गई थी, नेक कोशन देखिए, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्दीश ये क्या है, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्दीश ये क्या है, उद्दीश ये क् तो कितने प्रतीसत है मात्र 66.10% जो है वो राजस्थान की कुल साक्चरता है देखी जैसे जैसे साक्चरता का रिश्यो बढ़ता है वैसे वैसे ही लिंगानुपाद भी बढ़ता है अभी आपको इसको देखने को मिग लेगा केरल में सिख्षा का इस तरह है वो काफी अच्छा है और इसलिए वहाँ पर इस्तियों का लिंगानुपाथ जादा है और राईस्थान के अंदर यही इस्तिति काफी विफ्रीत है जहां साक्षर्टा कम है वहां लिंगानुपाथ क्योंकि knowledge नहीं होने पर अक्सर परिशानियों का कारण बनता है। चलिए, next question देखें, राजस्थान में सन 2011 की जंगर्णा के अनुसा सर्वाधिक साक्षर्ता वाला जिला कौन सा है। राजस्थान में सन 2011 की जंगर्णा के अनुसार दर्ज हुई है। राजस्थान में सन 2011 की जंगर्णा के अनुसार सर्वाधिक साक्षर्ता वाला जिला कौन सा है। राजस्थान में सन 2011 की जंगर्णा के अनुसार सर्वाधिक साक्षर्ता वाला जिला कौन सा है। इसमें इस्तरी साक्षर्ता वाला जिले के बारे में बात करें तो वो कोटा है। कोटा के अंदर सर्वाधिक साक्षर्ता प्रतिसत कोटा के अंदर इस्तरी साक्षर्ता का प्रतिसत दर्ज किया गया है। सबसे कम साक्षर्टा वाला जिला कौन सा है अभी तक हमने क्या पढ़ा सबसे ज्यादा वाला और हम क्या पूछ रहे हैं सबसे कम साक्षर्टा वाला सबसे ज्यादा साक्षर्टा किस में थी आपके सबसे ज्यादा साक्षर्टा कोटा में थी और इस तरी मियों में सबसे ज्य तो वो है जालोर जालोर के अंदर सबसे कम साक्षर्था Πॉर्ष स फिर्ष stitch पुरुष पर प्रताब गर्ठ सबसे कम सिक्षित पूरुस कहां पे हैं प्रताबगर के अंदर है carnival question देखिए, इसी तरह इस्त्री साक्षर्था सबसे कम किस जिले में है राजस्तान के अंदर, तो किस जिले के अंदर है, जालोर के अंदर, जालोर के अंदर इस्त्री साक्षर्था जिले में सबसे कम है, ठीक है, next question देखिए, भारत में 2011 की जंगरना के ज़ार हिंदु जानने वाले जो लोग हैं, आपको पता है हमारा देद धर्म निरपेच्छ है, इसलिए यहां सभी धर्म के लोग निवास करते हैं, धर्म निरपेच्छ का अर्थ क्या हुआ, यहां पर किसी भी धर्म की उपेच्छा नहीं की जाती, यहां सभी का सम्मान किया जाता है, सभी दर्मों का इस वज़े से यहां सभी धर्म के लोग निवास करते हैं और यही कारण है कि यहां अलग-लग धर्म के आधार पर भी जन्गर्णा निकाली जाती है तो 2011 की जन्गर्णा के अनुसार हिंदू धर्माव लंब्यों के आबादी कितने प्रतिसती भारत के अदर वो थी 88.5% यानि 88.5% जो थे वो केवल हिंदू भारत के अंदर निवास कर रहे हैं नहीं कोशन देखिए भारत में 2011 की जन्गर्णा के अनुसार मुस्लिम धर्माव लंब्यों की आबादी कितने प्रतिसती भारत में 2011 की जन्गर्णा के अनुसार मुस्लिम धर्माव लंब्यों की राजिस्थान की अधिकारिक भासा है। कौन सी है, हिंदी भासा है, नेक कोईशन देखें, राजिस्थानी आरे भासा परिवार का एक भासा समूँ है, जिसमें कौन सी बोलियां समूँ है, जिसमें कौन सी बोलियां समूँ है, जिसमें कौन सी बोलियां समूँ है, देखें हम बोलियां कुछी गई हैं, और बोलियां क्या है? आरे भासा परिवार का एक भासा समुह है, और यहाँ पर जो बूलियां बोली जाती है राजिस्थानी के हुर्दु और ब्रज भासा यह कहां की है यह राजिस्थानी भासा का पुड नहीं है इनके अंदर यह कौन कौन सी है भीली मेवाती गुजराती उर्दू और रजभासा नेक क्केशन देखिए राजिस्थान में जन जाती आबादिक किन जिलों में निवास करती है तो किन जिलों में निवास करती है उदैपूर्ट, डूंगरपूर्ट, चित्तोरगर्ण वे बासवाड़ा से लेकर बूंदी, कोटा, सवाई जयापुट जिलों में ये निवास करती है, ना एक कोशन देखिए, राजस्थान राजय के प्रमुख जन जातियां कौन कौन सी है, देखिए ये important कोशन है, ये repeat भी हो चुका है एक बार पेपर में, तो इसको ध्यान रखेगा, राजस्थान राजय के प्रमुख जन जातिया कौन कौन सी है, भील, गरसिया, मीना और सहरिया, देखिए कौन कौन सी है, भील, गरसिया, मीना और सहरिया, यहाँ पे अभी हम सहरिया के बारे में भी बात करेंगी, भील, गरसिया, मीना और सहरिया जो है, ये राजस्थान की प्रमुख जन जातियां है, ना कुशन देखि नक क्विशन देखे राजिस्थान की एक मात्र जन जाती जिसे आदिम जन जाती समून की सुचे में सामिल किया गया है भाराज सरकार द्वारा राजिस्थान की एक मात्र जनजाती जिसे आदिम जनजाती सम्हों की सूची में सामिल किया गया है ये कोशन काफी important है इस पाद ध्यान रखेगा और वो कौन सी है सहरिया भारा सरकार ने सहरिया जो जन जाती है राजिस्तान की उसको आदिम जन जाती के तौर पर समलित किया है और ये रहती का है बारा जिले की सहाबाद वे किसंगंज तहसीलों में ये सरवादिक इनकी जन संख्या मिलती है 12 जिले की सहाबाद वे किसंगंज तहजिलों में सरवादिक जंसंक्या सहरिया जंजाती की पाई जाती है और ये भारत सरकारदारा राजस्थान की एक मातर जंजाती है जिसे आदिम जंजाती समों में समलित किया गया है नेक क्वेशन देखें राजस्थान राज्ये की सबसे प्राचिन जनजाती कौनसी है? राजस्थान राज्ये की सबसे प्राचिन जनजाती कौनसी है? तो हम सभी जानते हैं भील जनजाती राजस्थान की सबसे प्राचिन जनजाती में समलित है राइस्तान की सबसे प्राचिन जन जाती कौनसी है? भील जन जाती. नेक कुशन देखें. भीलों की भासा कौनसी है? भीली या वागडी. भीलों की जो भासा है भीली या वागडी में किस भासा के सब्द पाए जाते हैं? भीलों की भासा में किस भासा के सब्द पाए जाते ह सहरिया सब्द की उत्पति किस भासा से है सहरिया सब्द की उत्पति किस भासा से है सहरिया जंजाती है राइस्तान की जो कि आदिम जंजाती के तौर पर समलित करिये भारसरकार के जारा है न तो सहरिया सब्द की उत्पति किस भासा से है यह फार्सी भासा के सहर सब्द से है इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है जिसका प्राय क्या है जंगल या वन के निवासी, सहर का अर्थ क्या होता है? जंगल या वन के निवासी, फार्ची बासा का सहर जो सब्ध है जिससे सहरिया बना है उसका अभी प्राय होता है जंगल या वन के निवासी, तो क्ल राष्टिय परेटन दिवस कब मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है आपको पता है 21 सितंबर को अंतराष्टिय परेटन दिवस मनाया जाता है नेक कुशन देखी राष्टिय परेटन दिवस कब मनाया जाता है तो आपको पता है 25 जनवरी यानि कल मनाया गया था राष्टिय जन्वरी को राश्टी परेटन दिवस मनाया गया नेक कुशन देखिए राजस्थान परेटन दिवस कब मनाया जाता है राजस्थान परेटन दिवस कब मनाया जाता है तो इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं ये 30 मार्च को मनाया जाता है नेक कुशन देखिए परेटक वह व्यक्ति होता है जो किसी अन्य इस्थान पर किसी भी कारण वर्ष चाहे वो घुमने के लिए आया हो चाहे वो वेबसाइक किसी कारे के लिए आया हो एस्थाई रूप से कहीं रहता है और उसके बच्चाथ वापिस अपनी जगे लौट जाता है तो उसको क्या कह जाता है परेटक कहा जाता है जो वेक्ति जो किसी अन्य इस्थान पर कुछ समय के लिए एस्थाई रूप से रहता है तसपरचाथ पुन्ह लोट जाता है परेटक कहलाता है नेक कुशन देखिए भारत में आने वाले कितने परेटक राइस्थान में परेटन का चैन करते है भारत में आने वाले कितने परेटक रायस्थान में परेटक का चैन करते हैं यह question बहुत important है क्योंकि ये दो बार पहले भी exam में आ चुका है तो इस question को याद रखिएगा रायस्थान में हर 3 वा परेटक आता है यनि भारत में अगर 3 परेटक आते हैं उसमें से एक परेटक राइस्थान में आता है, तो इसका समझ सकते हैं कि राइस्थान के लिए ये औध्यो कितना importance रखता है, next question देखिए, विदेशी परेटकों को भारत की और आक्रसित करने के लिए कौन सा कारेकरम तयार किया गया है, क्या कहते हैं उसको, उसको कहा गया है अतुल्य भारत, अतुल्य भारत नाम से एक कारेकरम चलाया जा रहा है, हमारी भारत सरकार के दोरा जो विदेशी परेटकों को भारत की और आक्रसित कर सके, next question देखिए, राजिस्थान में परेटक को बढ़ावा देने के लिए, राजिस्थान में परेटन विकास निगम क स्थापना की गई थी, वो किस वर्स की गई, राजिस्थान परेटन विकास निगम जो है, उसकी स्थापना किस वर्स की गई, जिसको सौट में RTDC भी कहा जाता है, क्या है, 1989 में, 1979 में इसकी स्थापना की गई थी, next question देखिए, राजिस्थान में परेटन को बढ़ावा दे के लिए, कौन से नारे लगाए जाते हैं, तो कौन-कौन से नारे हैं ये देखिए, देखिए, ये कुछ नारे तो ऐसे होते हैं, जिनको जैसे साल के according उनको विसस नारा दे जाए, इस साल ये नारा प्रिफरेंस में रहेगा, तो 1978 में ढोला मारू रहा था, फिर 1993 में और 2019 म जो अभी चल भी रहा है अभी तक चल रहा है पधारो महारे देश, 2008 में रंगीलो राजिस्थान, 2006 में जाने क्या दिख जावे और सुरंगा राजिस्थान, राजिस्थान पधारी आदी जैसे नारे रेगुलर लगाये जाते हैं चलिए, नेक कोशन देखे राजिस्थान का परेटन का प्रतीक क्या है ये एक स्लोगन है जिसको कहा गया भारत का अतुल्य राज्य याना, the incredible state of India, ये राजिस्थान का परेटन का प्रतीक भी है और ये स्लोगन भी है भारत का अतुल्य राज्य, था incredible state of India, नेक कोशन देखिए नेक कोशन है आपका परेटकों को सुविधा के लिए राजिस्थान को अलग अलग परेटक मंडलों में बांट दिया है इनमें सबसे जादा परेटक किन मंडलों में आते हैं परेटकों को सुविधा के लिए राइस्थान को अलग-लग परेटकों की सुविधा के लिए परेटक जो हैं उनकी सुविधा के लिए राइस्थान को अलग-लग परेटक मंडलों में बाण दिया उसमें सबसे ज़्यादा जो परेटक आते हैं वो किस मंडलों में आते हैं उनका क्या क्या नाम है उनका नाम है जैपूरामेर मंडल, मरू सरकेट और मिवार सरकेट इन तीन सरकेटों में सबसे ज़्यादा परेटक आती हैं नेक कुशन देखिए, राईस्थान के परेटक स्थलों को सामने तह कितने भागों में बाटा जाता है, एतिहासिक, भॉगॉलिक और धार्मिक परेटक स्थलों में इनको बाटा जाता है, तो चलिए, नेक्स देखिए, प्रिसिद एतिहासिक परेटन स्थल काली बंगा वे पीली बंगा राईस्थान के किस जिले में इस्थित है, देखिए, ये काली बंगा के बारे में आपने बहुत सुना होगा, और पीली बंगा भी है, तो ये किस जिले में इस्थित है, राईस्थान के किस जिले में इस्थि पिरसिद एतिहासिक परेटन इस्तल आहड राईस्थान के किस जिले में इस्तित है यह है उदयपूर के अंदर उदयपूर के अंदर आहड इस्तित है नेक कुशन देखिए पिरसिद एतिहासिक परेटन इस्तल बैराठ राईस्थान के किस जिले में इस्तित है जो पिरसिद बैराट आप जानते हैं, जिसको आपने इतियास में बहुत पढ़ा है, राइस्थान की किस जिले में इस्थित है? यह जैपूर में इस्थित है, नएक कुशन देखिए, पिरसिद एतिहासिक परेटन इस्थल गनेश्वर राइस्थान के किस जिले में इस्थित है? जो मेर का किला और जनतर मानता, राजशान के किस जिले में इस्थित है? तो यह आप बहुत अच्छे से परिचित है, कि यह कहां पर हैं? सभी जानते हैं यह सब जैपुर में इस्थित है. नेक क्यूशन देखिए. प्रिशिद ऐतिहासिक परेटनिस्थल विजायस्थम राजशा किस जिले में इस्थित है यह कहां पर इस्थित है यह चिताओड गड़ के अंदर इस्थित है इसी तरीके से जो प्रिसिद एतिहासिक परेटनिसल कीरती इस्थित है वो राइस्थान के किस जिले में इस्थित है तो जो कीरती इस्थित है वो भी चिताओड गड़े के अंदर सितोडगड के अंदर ही इस्थित है नेक कोशन देखी पिरसिद एतिहासिक परेटनिस्थल कुंबलगड का किला राईस्थान के किस जिले में इस्थित है कुंबलगड का जो कला है किला है वो राईस्थान के किस जिले में इस्थित है तो वो किसमे है, राज समन्त के अंदर है, कुंबलकर्ड का किला है वो राज समन्त के अंदर इस्तित है, ने moi question देखिए, पिरसिद एतिहासिक परेटनिस्टल सजजनगर का किला और सिटी पैलेस राईस्टान के किस जिले में इस्थित है? सजजनगर का किला और सिटी पैलेस जो है वो राईस्टान के किस जिले में है? वो है उद्धैपुर के अंदर, ठीक है? चलिए, ने कोशन देखी प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्थल महरानगड का किला राईसन के किस जिले मिश्थित है, तो किस जिले में है, जोदपूर के अंदर है ये, महरानगड का किला कहा है, जोदपूर के अंदर, नैक कुशन देखी, प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्थल सोनारगड का किला राईसन के किस जिले मिश्थित है, तो ये कहाँ पर है, ये जैसल मेर के अंदर इस्थित है, ठीक है, इनके आप नॉट्स बना लिजे, बैस्ट है कि एक पेस उठाईए, और इनको इनके प्लेस के हिसाब से इनको में प्रिसिद नकी जील राईसन के किस जिले में इस्थित है, प्रिसिद नकी जील है, वो राईसन के किस जिले में इस्थित है, तो वो है आपके सरोही के अंदर, प्रिसिद नकी जील जो है राईसन के सरोही जिले में पुसकर्जील राज समंद जीले में इस्टेते हैं. ये क्षुशट्चन भी आया हुआ है. और इसमें बच्रें क्या करते हैं? राजसमंद जील के नाम से घवरा जाता है तो यह राजसमंद जील अगर राजसमंद में होती तो पूछा नहीं जाता इसलिए राजसमंद पर कभी वो टेक्निक करते जब कि यह राजसमंद के अंदर ही होती है तो एक्षा दिमाख मिलकुल मतलगा यह राजसमंजील राजसमंद के अंदर ये है नेक कुशन देखे चूलिया और मेनाल जलप्रपाद राजस्थान के किस जिले में इस्तित है चूलिया और मेनाल जलप्रपाद जो काफी फेमस भी है राजस्थान के किस जिले में इस्तित है यह चितोडगर के अंदर इस्थे थे है, है न, चली, नेक कुशन देखिए, रंधमबॉर का राष्ट्य उध्यान राजस्थान के किस जिले में इस्थे थे, तो यह तो हम सभी जानते हैं, यह सवाई मादोपुर में है, है न, नेक कुशन देखिए, तो यह है बिना मात्रा का सहर यानि अलवर तो यह है आपके भरतपूर के अंदर आगला कुशन देखिए राष्ट्य मरू उध्यान राष्टान के किस जिले में है यह जैसलमेर और बार्डमेर में है मरू का मतलब क्या है रेगिस्थान है ना रेगिस्थान से समध्यत होता है ना मरू तो मरू उध्यान जो है कहां पे होगा जाए, चलमेर बाड़मेट जैसे एरिया में हो सकता है, ने कुश्चन देखिए, चंबल नदी के किनारे जिए, चंबल अभ्यारन में किन जीवों को सनरक्षण दिया गया है, यह बहुत इंपॉर्टन्ट कुश्चन है, चंबल नदी क किनारे जो चंबल अभ्यारन जो है किन जीवों को सनरक्षण दिया गया है जैसे सरिस का अभ्यारन है वहाँ पर आपको बागों को रिजर्व किया गया है वहाँ बागों को सनरक्षण दिया गया है उसी तरह जो चंबल अभ्यारन है वहाँ किन जीवों को सनरक्षण दिया है इस्थापत्यकला आपने बहुत जगे पड़ा होगा, है न, तो इस्थापत्यकला कहा किसे जाता है, क्या होता है वो, भवन निर्मान की जो कला होती है, उसको इस्थापत्यकला कहा जाता है, ने कोशन देखी, राजस्थान राज्ये के किस जिले में ब्रह्मा का मंदिर इस् ने कोशन देखिए, राइस्थान राज्ये के किस जिले में ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती की दरगाह इस्तित है, कहाँ पे है ये, ये अजमीर में हैं, हम सभी जानते हैं, चलिए, ने कोशन देखिए, राइस्थान राज्ये के किस जिले में कोलायत इस्तित है, राइस्थान राज्य के किस जिले में कोलायत इस्थित है किस जिले में है ये ये बिका नेर में है बिका नेर में कोलायत इस्थित है नेक कोशन देखे राइस्थान राज्य के किस जिले में राम देवरा इस्थित है रामदेवरा का मंदिर आप बहुत सुनते होंगे है ना तो राजस्तान किस जिले में है ये ये जैसल मेर में हम सभी जानते हैं इस बात को रामदेवरा जो का मंदिर है वो कहां पे है जैसल मेर के अंदर है नेक कोशन देखें राजस्थान राजय के किस जिले में नातदारा में इस्थित स्रीनाज जी का मंदर इस्थित है नातदारा में है स्रीनाज जी का मंदर ये नातदारा है या फिर स्रीनाज जी का मंदर वो किस जिले के अंदर आता है ये किस जिले में है ये राज समंद के अंदर है राजस्थान के राज समंद जिले के अंदर ये आता है उद्यपूर में एक लिंक का मंदर इस्थित है नेक कोशन देखिए राइस्थान राज्य के किस जिले में गोविन्द देव जी का मंदर इस्थित है राइस्थान राज्य के किस जिले में गोविन्द देव जी का मंदर इस्थित है जो की एक जगय का नाम है देशनोक, वहां की जो कर्णी माता है, कर्णी माता जो देशनोक की जो मंदिर है, वो कहां पर इस्तित है, यह देशनोक कहां पर है, या कर्णी माता कहां की है, तो यह कहां पर है, बिकानेर के अंदर है यह, जो देशनोक वाली कर्णी माता है, या फ राइस्थान के किस जिले में इस्थित है तो किस जिले में है यह सवाई माधुपूर में है कहां पर है यह सवाई माधुपूर में है यह नेक कुश्चन देखिए तुरुपरा सुंदरी का मंदिर राइस्थान के किस जिले में इस्थित है तुरुपरा सुंदरी आपने रिशब देव, रनकपूर और देलवाड़ा किसके लिए फेमस है, जैन मंदिर, और यह कहा है, और यह सन के किस जिले में स्थित है, यह है, क्रमसा उदयपूर में रिशब देव का मंदिर है, पाली के अंदर रनकपूर का है, और देलवाड़ा मंदिर कहा है, शिरोही के में परेटन को सर्वपृत्याण का दर्जा कब दिया गया तर इसको सवा अध्योग की तौर पर., उध्योग माना जाता है और ये 1989 में उध्योग की उध्योग माना गया उससे पहले ये ज़स एक नॉर्मल कारे था जिसको उध्योग में समलित नहीं किया जाता था लेकिन तब 1989 से इसको उध्योग का धर्जा दे दिया गया नएक कुश्चन देखिए परे टकों को आकरस्थ करने के लिए परे टकों के लिए किस नाम से विसी साही रेल गाड़ी चलाई गई है आपने आपके चहरों में देखा भी होगा या आती भी है बहुत जगे इसका रूट है तो कहां पे क्या नाम है इस गाड़ी का इसका नाम है रायल राजस्तान ओन ब करने के लिए चलाई गई हैं नएक क्वेश् unlike hadn't bio षगा से प्राइरम होती है काँ सी प्राइरम ये दिल्ली से स्टार्ट होती है दिल्ली से प्राइरम होकर राइस्थान में फिर जोदपूर चित्तौअरगर उदयपूर जयपूर रन्समबॉइस से होते करी मद्धे परिवेहन किसे कहा जाता है, एक इस्थान से दूसरे स्थान तक मानव वस्तुओं विचारों के आदान प्रदान को याद रखना हम लोग क्या सोचते हैं किवल हमारे आवगमन को ही परिवेहन का मांद रहा है, उसको परिवेहन मानते हैं, जो हमारा माध्यम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, हम क्या है कि हम हूँ, या फिर कोई वस्तू हो, या फिर विचार हूँ, उन सभी का आदान प्रदान क्या कहलाता है, परिवेहन कहलाता है, ने क्योशन देखी, पाइप परिवेहन का उप्योग किस तो किसे तू किया जाता है तो किसे तू किया जाता है तरल और गैसिय पनाश्टों के आधान पर्दान ही तो के लिए विच्छी स्थार पर पाइप बिचाई जाती हैं, है ना, तो वो क्या क्या लाएगा, वो पाइप परवेन, और इसका उप्योग सामितर क्या होता है, जो घरेलू गैस हैं, LPG गैस हैं, पैटॉल वगेरा है, इन सारी चीजों के लिए इसका यूज किया जाता है, नेक क।ष्यन देखे, राजिस्थान रोड विजन 2025 के क्या उदेश हैं, राजिस्थान रोड विजन 2025 का एक उदेश रखा है, रोड विजन 2025, इसके अंतरकत क्या सोचा गया है, तो इसके अंदर जो उदेश रखuna हैं, सदी के पहले 25 वर्ण में निर्म, सदी कौन सी, ये जो आपके चल रही है, इसके स्टार्टिंग के जो 25 वर्ट में जितनी भी सडके निर्मान की जा चुकी हैं या हो चुकी हैं, उनका विस्तार करना और उनकी देखबाल करना, एक्सप्रे हाईवे, फ्लाई ओवार्स, रिंगोड आदी का निर्मान करना, गामों को सडकों से जोड़ना ये सभी इस रोल विजन 2025 का हिस्सा हैं, चलिए, नैक कुशन देखिए, राइस्थान में किस प्रकार का परिवेहन सरवाधिक विक्सित है, तो देखिए, यहाँ पर जो सरवाधिक विक्सित है, वो सडक परिवेहन है, यहाँ पर और सबसे कम विक्सित अगर देखा जाए, तो जल परिवेहन है, क्योंकि यहाँ पर नहीं तो इस समुद्र सीमा हैं, इससे लग रही है, नहीं यहाँ कोई नदियां है, सदा वाहीनी कोई नदी है, यहाँ जो ना के बरावर विक्सित कहा जा सकता है या फिर कहें कि विक्सित ही नहीं है और सडक परिवेन जो है वो काफी हद तक इसमें विक्सित है ठीक है नेक कोशन देखें राज्थान राज्ये में सडकों को किस प्रकार वर्गी करत किया जाता है तो देखें राज्थान में जो सड वो मुख्यता है चार भागों वर्गी करत किया जाते हैं, राश्टे राजमार्क यानि नैश्टनल हाईवे आपके, है ना, राजी राजमार्क यानि स्टेट हाईवे आपके, डिस्टिक्स, रोड्स, जिला सडकें जो होती हैं और ग्रामींड सडकें, जो गाउं से, गाउं राजमार्क कौन सा है, यह कुश्चन आता है, और यह कुश्चन एक बार नहीं, कई बार रिपीट हो चुगा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखेगा, राज थान में सबसे वैस्तम राज्टि राजमार्क कौन सा है, यह है नेश्ट्ट, यानि नैश्टनल हाईवे आट, र योजना के तहत विभिन गाउं को सडकों से जोड़ दिया गया है और अभी काम चालू भी है चल भी रहा है कौन सी है ये योजना प्रधान मंत्रिक गामीन चड़क योजना के तहत गाउं को सडकों से जोड़ा जा रहा है और उनको मुख्य सडकों से जोड़ा जा रहा है तो ونकूिस्ट्रास्था में ऊप्तरास्थान नो कॉंसा थी पूर्डवट शुक्त है राईस्थान में पक्सिये हुआ यहां से हमारी राष्टार की प्रश्चिमी सीमावर्ती छेत्र का है जहां अंतराष्टी सीमा है यहां पाकिस्तान से जो भारत की जो टाच होती है वो सीमावर्ती छेत्र है प्रश्चिमी सीमावर्ती छेत्र है तो वहां पर क्या है राष्टी राजमार्क 15 है जो काफी लंबा भी ह है ना सबसे लंबा राष्ट्य राजमार कौंसा राष्ट्चें मैं NH-15 या राष्ट्य राजमार 15 नेक कुश्य'ं देखें ये कुश्ट्य वियापार के तौर पे देखा जाए तो बहुत ज़दा important होता है इसलिए ये question बार-बार आता भी है तो इसको भी याद रखेगा NS 14 और 15 राश्री राजवान 14 और 15 जो है वो राइस्थान को directly कांडला बंदर का जो है गुजरात का वहाँ से जोड़ते हैं नेक question देखें भारत सरकारदारा घोसित भारत माला परियोजना किस से सम्मंदित है ये question काफी important है इसके आने की काफी संभावना है तो इसका रहाद रखेगा भारत सरकारदारा घोसित जो भारत माला परियोजना है वो किस से सम्मंदित है वो है सडकों के विकास से सम्मंदित भारत माला पर्योजना में सड़कें कहां बनाई जाएंगी, तो वो कहां पे हैं, सीमा वर्ती राज्यों में, मुख्यते जैसे राजिस्तान हो गया आपका, पंजाब हो गया, जम्मू कस्मीर हो गया आपका, हिमाचल प्रदेश, उत्राकंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक आपकें, असम, अरणाचल प्रदेश, मनिपूर, मिजोरम, यह जब जो सीमा वर्ती राज्यों हैं, जहां से अंतराष्टी सीमा मुख्यता लग रही है, वहाँ पर यह भारत माला पर्योजना, वहाँ पर सड़कें निर्मान करके, इसको बनाया जा रहा है, यहां पर इसके बड़ा हिस्सा है, यह करिण 1500 किलोमीटर का है, राज्थान में जो अंतराष्टी सीमा वर्ती छेतर हैं, जहां से अपने पाकिस्तान से टच होता है, अपना भारत, वहाँ पर यह सीमा वर्ती छेतर में इसका निर्मान किया जाना है, क्योंकि सीमा वर्त माला पर युजना किसक लिए है सिमवर्ति छेत्रों के लिए हैं तो यहां पर राईस्थानी राईस्थान के अंदर लगभग पंधरे सो किलूमीटर की सडख बना तेह हुा है नेक कोशन देखिए भारत में पहली रेल कब वैढ कहा हं चलाई गई थी भारत में पहली रेल कब वे कहां चलाई गई थी तो ये 1853 में महाराष्ट के मुंबई एवं थाने के मद्ध है जो भारत की जो पहली रेल है जब अंग्रेजों की गौर्मेंट थी तब ये चलाई गई थी 1853 में महाराष्ट के मुंबई एवं थाने के मद्ध है है न चलिए ने कोशन देखी, राजिस्थान में पहली रेल कब वे कहां चलाए गई थी, राजिस्थान में, वो कौन से थी, भारत में, ये कहां की है, राजिस्थान में, राजिस्थान में पहली रेल कब वे कहां चलाए गई थी, तो ये आपका 1874 जो बांदी कुई है, है न, बांदी को इसे आग्रा फोर्ट के लिए बांदी को इसे आग्रा फोर्ट के लिए चलाई गई थी नेक कोश्चन देखी राइस्थान में रेल मार्ग की लगभग कितनी लंबाई है राइस्थान में जो रेल मार्ग जो बिचा हुआ है वो लगभग कितनी लंबाई पर भैला हुआ है तो वो है 6000 किलोमेटर राइस्थान में जो रेल मार्क है वो परिबन 6000 किलोमेटर लगभग लंबा है नेक क्वेशन देखिए राइस्थान का रेल मार्क भारत के किस रेलवे मंडल का हिसा है आपको पता है जो रेल मार्क है वो कई मंडलों में विभाजित है तो राजिस्थान किस मंडल का है ये राजिस्थान है उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का हिसा है राजिस्थान उत्तर पस्चिमी रेल्वे मंडल के अंदर गताता है और इसका जो मुख्याले है उत्तर पस्चिमी रेल्वे मंडल का वो कहाँ पे है वो है आपका जैपूर के अंदर इसका मुक्याले जैपूर के अंदर है नेक कोशन देखी राजिस्थान में रेल परिवेन का सबसे बड़ा केंदर कौन सा है राजिस्थान में रेल परिवेन का सबसे बड़ा केंदर कौन सा है तो कौन सा है ये जैपूर जैपूर आपको पता है, इसका मुख्याले भी है इस मंडल का, तो निशित तोर पर ये काफी सभाविक बाद ही है, कि सबसे बड़ा केंदर भी कौन सा होगा, जैपूर ही होगा, तो राज्थान में रेल परिवेंड का सबसे बड़ा केंदर कौन सा है, जैपूर है, नैक में इस्थानिये परिवेंड के लिए उप्योगी रेल, यानि जो बड़े सहर हैं, उसमें जो इस्थानिये रूप से, मलब सहर के अंदर ये सहर के आसपास के जो छेत्र हैं, वहाँ पर जब हम परिवेंड के लिए ट्रेन का उप्योग करते हैं, तो वो क्या कहलाती है, वो प्रताप हवाई एड़ा कहा इस्तित है तो देखिए वो है जैपुर के सांगानेर में जो अंतराश्टी हवाई एड़ा है वो राइसन का पहला और सबसे वैस्तितम अंतराश्टी हवाई एड़ा है नेक कुश्चन देखिए महाराना प्रताप हवाई एड़ा कहा इस्तित है महाराना प्रताप हवाई एड़ा जो है वो कहा पर है वो है आपके उदयपुर के डबॉक में कहां पे है वो उदयपुर के डबॉक में तो इसे के साथ आपका होती है यह चैप्टर भी समाब आपकी एक क्लास भी होती है यहा वीडियो के साथ. तब तक के लिए थैंक यू.